में गिरेगी कोई खिलाडी महां तक पहुंच ने पाया और एक रह नहीं हापर जुड़ता हूँ स्कोर है आठ पर तीन अपस्टम के बाहर गेंद स्ट्रोक केलना चाहते थे बीट वेस पर अपील वहां पर हो रही है लेकिन अपील को ना का रहा है पार ने और काफी धिमा क्रिकेट यहां पर होता हुआ हरी केंस के तरफ से बहुत अच्छे गेंद बाजी यहां पर हो रही है रेंजर्स काफी शानदार गेंद बाजी मिडविगेट के दरफ केलते हुए एक रन हसिल किया है स्कोर में इजाफा और बहुत देर बाद यह एक रन आ रहा है स्कोर 943 और एक विगेट विगेट नमबर चार और बहुत मुश्किल हालाद में यहां पर हरी केंस चौथा विगेट को दिया है नौ के स्कोर पर चौथा विगेट को दिया है हरी केंस ने शैलेश बेद मुथा तीन विगेट ले चुके हैं चार में से तीन बिल्कुल कमर तोड़ दिये है हरी केंस की यहां पर बहुत शानदार गेंद बाजी रेंजर स्वारा टॉप ओडर का यहां पर बिल्कुल खात्मा कर चुके हैं कोलैब्स हो चुका है हरी केंस का टॉप ओडर नौ के स्कोर पर चार विगेट स्कोर दिये हैं सही 30 गेंदे 33 टरंस पुटास गेंदी मोर दिया है इसको बहुत तेज़ जीज़े गेंद बैकवर्ट स्कार लेक के जानीब चार रन इस तरह से आखरी गेंद पर चार रन यहां पर मिले हैं बले बास को चार ओर की समापती हरी केंस 13 रन चार विक्टो के नुकसान पर 36 गेंदे 99 टरंस यहां काफी देर बाद बिल्कुल चार ओर के बाद यहां पर बाउंडरी आई है 36 गेंदे 99 टरंस 6 विकेट्स इंटैक्ट है और शैलेश बेद मुथा ने अपने दो वर्स में सिर्फ 10 रन देते वे 3 विकेट्स लिए है क्या शांदार स्पेल यहां पर किया है शैलेश ने बहुत हुंदा महश कदम और पंकज तवानी की जोड़ी मैदन में अपील जोरदार वहां पर कॉट बिहाइंड के लेकिन नौट आउट का अपार ने स्ट्राइकर सेंड एंपार की तरफ भी अपील हो रही है और बौंडरी लाइज से खिलाड़ी वहां पर पहुँचे थे उनके पास अंसाइड में मोडते वे एक रन की दौड लगा चुके हैं बढ़िया रन और सिंगल्स बहुत मुश्किल से आ रहे हैं अब रिक्वाइड रन्रेट 10 के उपर पहुँच गए हैं 10.24 14 पर 4 पांच वे और का खेल जारी 34 गेंदे 58 रन्स बीट वे पहले कदमों का स्तमाल करना चाहरे थे आपस्टम के काफी जादा बाहर गेंद कट करने की कोशिश बीट वे स्कोर 14 पर 4 टैप किया रन्च आते हैं काफी दूर निकल गया है अगर रनाउट स्टम्स पर अगर हीट करते तो शायद कोई मुश्किल काम नहीं था लेकिन विकेट की पर के हाथों में गेंद थमाई कोई नुकसान यहां पर हरीकेंस को फिलाल में नहीं हुआ 14 पर 4, 4.4 वर्स के बाद Slower one Deceived हुए बल्ले बास Slough खिलने का प्रायास beat हुए 31 गेंदे 58 रन्स फासला बढ़ता हुआ तेज पढ़िया गेंद पांच ओवर की समाप्ती 14 पर 4 30 गेंदों से 58 रन्स चाहिए महश चार और पंकच दो रन्स बनाकर खेड रहे हैं और अपने पहले वर्से अभीनो शर्मने दिये हैं सिर्फ एक रन्स दिया है उन्होंने तो देखना है कि ये 30 गेंदों से 58 रन्स बन पाएंगे या नहीं आगी की कॉमेंटर के लिए आपके साथ में जूड़ रहे हैं बिराड़े सर झाल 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 महेश्कदम पंकश्तवा अनि दोनी फलंदाज मैदानावरा है ती याटिका अनि इक्वेलेशन जर्थ उम्हाला सांगितर ती चेंडूत आठ्थावन दावा साधरनपने सरासरी बारा दावा प्रत्यक्षाटका गनिकपाईजेद आनि हे टार्गेट शक्य हूँशक्त आनि अशक्य पणा क्रिकेट महेश्क्य अशक्यास कही नस्त दो प्रेंद स्यवट्चा चेंडू पलत नै तो प्रेंद कही गलू शक्त आनि इतुन पुले ती चेंडू जा प्रवास शांग्न्या करता सेयद अफ्रोज ने मला अपला सोबद जुड लिले अफ्रोज में तुझा धन्यवाद ने अपन करतो याठी कानी वरुन खड़के गोलंदाजी करता है कॉमेंटर वोक्स से ने पंकच्तावानी करता अवे इतना जेंडु प्रवास करतो याठी काली आनी हाँ वाव अप्रतीम जेल अगदी आसमन तातना सूर्य डोलावर गी उंद त्यानी हाँ अगदी उत्तमासा जेल याठी कानी गेतला आनी पंकश्तमानी परद जात्वे जेल गेनारा खेलाड़ो ओता द्याटिकानी कुंदन पाटिल मुसीन पटे लेतायत नविन फलंदाज मैदानावर तैनी अपरतीम गोलंदाजी के लिए उती आता फलंदाजी इतना आपले संगाला स्तीर्ता देत एका बगुया एका पाठो पाट याटिकानी आपलेले विकेट जाताने दिस्तायत केवर कदाची यास परदे मदे पहला चासा संगा असेल कि जैनी केवर 14 धावान वर सहां शटकान परेंत पाच गड़ी गमाउन बस लेला परुन खड़के अलके आताने खड़ेला चेन्डुजाहित दो कदाची त्सीमा रिष्चे जबायर आणि हो या च्यार धावा आता परेंत केवर दोन चवकार आलेले लेत काट भी हाइंड आने परत सावा गड़ी बाद फक्त आने फक्त रोहन आचलिया सराज हीरो बनता है अपला संगा करता आचलिया सराण नीजा पते दिना इस्टी चाप अठी मागे कामगीरी के लिए लिए मैं कालस अपलाल सांगित लोता कि आचलिया सराण सा कलेक्शन विकेट चाप अठी मागे ते सांगतायत के शेर आखिर शेर होता है और शेर कभी बुढ़ा नहीं होता अठ्रा धावावर सहागडी बाद निच्चांकी दाव संक्या याटिकानी दिस्ते इती पलंदाजी करना रह संगाची अजोन सवशटक पुर्ण होना बाकी है आणी या शटकात अपन दोन गडी बाद जाले ले पाई लेथ वरुन खड़के कुप सुंदर गोलंदाजी करता है रोहन सरान्य आपली पाउल बाहर कालित लेकबाई चा इशारायत धावा आल्या पाई जीत हे तत्वय सद्या फलंदाजी करना रह संगाचा कारंड खुप कमी स्कोर आहे त्यांचा आणी त्यांना पंच्वीट चेंडु मदे त्रेपन धावा करायचे जवल पास मारलेला फटका शेत्रक्षक टैटिकानी दुस्तर्या करता धावलेत अनि या दोन धावान वर समाधान साहा शटकांचा खिरसम तो 21 धावा साहा गडिबाद साथ वश्ट कला त्यूंस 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 एक अजुण सांग्ला जमलू वाव क्या बात है आग दी खेड़ावस समोर द्यावा आणि फलंदाजानी चालाय लागाव आचलिया सर आज आपला संग मात्रा अगरे सर कामगिरी करता न दिस्तो आपना परिंत आशी कामगिरी कुटले आज गोलंदाजानी यास पर्दे मदे केलेल न उती करन अपले महीती करता केवल एकविस दावास तान या टिगन स्तात्वा गड़ी बाद होता न आपला दिस्तो आश्यक्य प्राय तार्गेट तैयार होता न दिस्ते तेवी चेंडूत एक कमन दावा कराई चाहेत साथ गड़ी बाद जाले ले आपिल होता है पना आचलिया सरांच आपिल फक्त तात्पूर्थ होता तेचे जीवन होता यहला क्रिकेट मदे निर्जियो आपिल मतले जाता है सुनिल भर्मा खाता उगर्ण बाकी है अनि सेव आचलिया सरांच आपिल ला मोटिवेट करने करता प्रिक्षक आले ले दहा दहा प्रिक्षक शंबराची बरुबरी न तिदर चेरिम करता है वाह अनि या बरुबर याटी कानी साथ शटकांचा खेल समत्वे साथ गड़ी बाद अनि धाबा केवर बाविस या नंतर आठरा चेरिम जाखेल शिल्लक आहे दोनी संग या नंतर चेर सामने ची प्रैक्टिस करता है स्वतला वाम अप करता है स्कोर दाला ले आहे बेदमुता सर बाविस दावाद साथ गड़ी गारत आनि आठवाश शटकाला प्रारंब करें वाभाद प्रांब अनिया चारधा वालत काफी देर के बाद में यहां पर चौका आया है और इस तरह से आज का ये शांदार मुकाबला जो एक तरफा दिख रहा था इसमें परिवर्दन लाने की कोशिश हो रही है सुनिल वर्मा एक अच्छी गेन इस तफ़तपादी दूप में दोनों बीटी में एक दुसरे के साथ जूज रही है दाहरिकेंस फिलहाल बड़ा संगर्शमय सफर कर रही है और इस तरह से और एक डॉट बॉल और एक अच्छी गेन क्या बात है बहुत बड़िया गेन बाजी जितनी भी तारीफ की जाएक कम है और यहाँ स्वप्निल मुंदला जीस तरह से गेन बाजी कर रहे है वे काफी लुभावनी गेन बाजी कर रहे है अपनी टीम के लिए जीत काफी दूर जाती भी नजर आ रही है और एक अच्छी गेन आज हैरिकेंस के लिए काफी अलग दिन माना जाएगा क्योंकि वे केवल 26 रन बना पाएं आप तक इतना लो स्कोरिंग और इसी के साथ मैं और किसमाप्ती 12 गिंदों में रन बनाने हैं आपको जीत के लिए 46 12 गिंदों में 12 गिंदों 46 रन बनाने हैं और यहां पर साथ टिकेट का नुक्सान हुआ है 26 रन क्या ये अलोट होंगे या रन बनाएंगे या फिर खेल किसी और मोड पर जाएगा में पराइड है झाल झाल अच्छी गेन सरानी तारीफ काबिल और आज का ये थोड़ा अलग मुकाबला देखने को मिला सीजन चौदा का हैरिकेंस काफी संकट भरे दोर से यहाँ पर गुजर रही है रोहन सर काफी दूर तक दौड़ गए एक रन मिलेगा दूसरे के लिए कदम निकाले वापत जाना होगा सीए धनन जै खामोशी है मैदान पर स्टेप फर्मलिंग हुआ है फिर वापस आए गैरा नमबर के खिलाडी गेन बाजी कर रहे है फुल टास उतना ही करार अपरहार सजाए चार और यहाँ पर आपको सजा दी गई चार रन मिलेगा अगर गेन गलत होगी तो इसको पनिश किया जाएगा एक अच्छी गेन हल्का सा पैर पे टकराई अमपार का इशारा और एक रन का इजाफा इस ओर के आखरी गेन बढ़िया स्टो गेन सी मारे का पार चार अनों के लिए शवच्या फलंदा जान्नी मात्रा आपनी कि मयाद आखवल सुरुवात के लिए सामना अजुन ही संपलेला नाही आनी शवच्या शटका मदे आपलेला दावा कराई चाहत्या 35 साहा साहा 36 होता दावा कराई चाहत्या 35 चेंडु शिल्लक साहा मुंदला चाहता चेंडु दिलेला है मुंदला काई करतों भगुए अपला संपला करता पस्तिज नावा कराई चेंडु शिल्लक आए सदु दिस्वर साथ शवट्चा शटक स्वप्नेल मुंदला तेवी स्क्रमांकाचा खेलालू यानंतर भुनारे सामनेचा शत्रक्षन करनारे संगाला विननती तातकल मैदानाती आपो आता मात्र प्रतेग चेंडु वर शटकार लगावला तरी विजायना ही स्वप्नेल मुंदला उप्तम गोलंद अजिकरतों स्वप्नेल मुंदला ने पहला शटकात के वल चार दावादे ने लेवता लेगवाई चा इशा रहे तो है चांगला चेंडु अप्रतीम उत्तम गोलंद अजिकराव तेवल कभुतु कमी आणि आथा चेंडु केवल शिल्लक आएते तीन चेंडु चोवतिस दावा कराई चायत सामन्या मदे आउप्चारिक्ता रहलेली फक्त आणि आउप्चारिक्ता पार पाड़े दास्ता ना या सामन्या वर वर्चेस्वा गाज़ो लेते गोलंद अजान्य जवकार नी काई फरक पड़त नहीं देनना आणि या साहा दावां सा सिंगना लेतो है अप्रतिम शटकार दोन चेंडु दाटविस दावा कराई चायत हाने क्लीन बोल के ले लेता नी एक चेंडु बाके शटकार चेंडु के उनमा अर्ग अगरमन करता है ते स्वपनिल मुंदड़ा एक पॉइंट पाच दावा अनि एक गड़ी बाच वपनिल्च अनलेसिस है योला धावाच जाओन करनार तरी काई शटी चेंडु शवट्सा है आनि पुणा एक दा क्लीन बोल आनि यह चे वर वर एक चांगल शटक सम्तन दिसते आपलाला इति में आपलाला सांगुईच्छी तो की हा सामना जवडपास सीए शेलेची आविनांदान आपन मैनोंप्धी मैच्चे मानकरी आहाथ आपलाला विनांती सलाप, फिल्डिंग करना ने टीम लवकर मैधा न दिया करते हैं करते हैं करतेह बत्त्त करते हैं पेटरो टीम हमारी आवाज आ रहे है आप तक स्कॉर्पियन पेटियोट टॉस आपने जिता था क्या फैसला किया है आपने बॉलिंग ओके गैर सुनिल झार भी कर दो किया है आपने जिता रहे है आपने जिता बाद झाल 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 21-21 झाल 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 करारा प्रहार दूसरे की दौर लगा रहे हैं और थ्रो नहीं पहुँच पाया उससे पहले अपने क्रीज में पहुँच गयता है महमद हिलाबी बढ़िया दोरन 98 फार फाइफ हिलाबी चौदापर और शुबंबरकसे एक रंग बना कर खेल रहे हैं अभी भी तीन गेंदो का खेल बचावाएं इस सिनिक्स में 98 इस दस स्कोर और एक रंग कुल स्कोर 99 कुल से दस्कोर कुल स्कोर कुल स्कोर कुल से बचापर बहुत अच्छा शौट है ये बूलर के सर के उपर से अच्छा थरो बहुत ही जबरदस रो आया सीधे बूलर के हाथ में और क्रीस से वहाँ पर दूर पाए गए बले बासा और रनाउट के रूप में और एक्विकेट सौरा निहाँ पर पूरे हुए है जी अमजे चैलेंजर्स के बोल्ड हो गए बैटसमन 101 रन्स बनाने हैं इस मैच को जीतने के लिए रेनिगेट्स को सौ रन्स बना चुकी है जी अमजे चैलेंजर्स पहले बले बासी करते हैं अपने दस होर्स में तो जैसे ही रेनिगेट्स की पारी शुरू होगी हम आपके साथ में फिर जुडेंगे तब तक के लिए धन्यवाद तक के लिए बले देख भी में खिर लिए ए दुडेओ उन्यवाद झाल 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 सर्ल लगे सालेते बगा स्टार्स नाइट रैडर्स नाइट रैडर्स आप लदाल विनिंती गुर्पाई लग करिया नाइट राइडर्स दुनी संगलना मिननती ततकर या स्टार्स एन नाइट राइडर्स क्याप्टान नाइट राइडर्स संग तो ये तो ये समोरुन या सर लोग कर सामना सुरू होने चाह दी सरक तो एक मिन्टा सब पांडे सर केदर पांडे सर टॉस करता है आले ते का झाल राइडर्स का मिन्टा स्थरू हो ये दए है का मिन्टा प्रु आपी नाइडर्स झाल झाल दोनों कैप्टन से निवेदन है सर कून करता है स्कॉल नाइटर्टर्स ना प्रतम गोलंदाजी करने सान निवेदन है प्रविन सर बराबर ना अग्वेदन नाइटर्टर्स नाइटर्स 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 नाइटर पहले आपकी तो अब हमारी बारी है आपने भी इसी तरह से चोके चके लगाया थे और यहाँ येश लोहिया के द्वारा पहली गेंट पे छे रण फिर एक बार गेंट सीधी हाथ में पहले छे फिर बार में आउट निखिल निखिल खंडिलवाल को मिलती भी सफल था और करारा प्रहार वैसे यहाँ पर सीधी गेंट शत्रक्षक के हाथ में अनद नावंदर बल्ले बाजी भी काफ़ी अच्छी की है और सीधा क्याच नए बल्ले बाज आ रहा है अफ्रूस येश लोहिया काफ़ी बहतरीन बल्ले बाजी के इरादे से आया थे लेकिन इरादे सफल नहीं हुए वापस लोटना पड़ा है गुमाने का प्रयास अंपार का इशारा वाइट का ये अलग तरीके से के लिगेगे न और यहां विकेट जाएगी स्कूप करने का प्रयास किया और यहां पर फाइनल लेक की दिशावर शॉट फाइनल लेक पर आउच और इसी के साथ में ये दूसरा जटका आपको लगता हुआ अफ्रोज आए खड़े रहे और वापस चले गए नए बल्ले बाज के तौर पर शुबम जैना आया है पहला ही वोर चल रहा है केवल गेंदे फिक की गई है तीन विकेट चले गए दो और यहाँ दोनों भी बल्ले बाजों को अभी अपना खाता खोलना बाकी है सीधी गेंद मिडल स्टीक पर और यहाँ बज गए शुबम तयार गेंद बाजी के लिए निखिल खंडलवाल यहाँ आज चाय हुए है पहला और चल रहा है साथ रंदे कर दो विकेट अरजित किये है यह गेंद हवास सफर कर रही है और यहाँ केवल एक रंड मिलेगा यहाँ एक रंपर संतुष्वेक्ति किया है पहले और की आखरी गेंद निखिल खंडलवाल की निखिल को मोटिवेट किया जा रहा है अपनी टीम की तरफ से काफी अच्छा तालमेले आज का सबसे बड़ा स्कोर बनाने वाली यह टीम है जो गेंद बाजी कर रही है यह लॉकल करने का प्रयास किया गेंद आसानी के साथ केल दी कवर्स की दिशा से गेंद वापस आएगी तब तक के वल एक रन मिलेगा 101 रनों का टार्गेट दिया है आपको पूरा करने के लिए अब गेंद बचिये 55 रन बनाने है 93 यह शांदार खेल का यहां पर हम लोग दूसरा दिन देख रहे है और दूसरे दिन के यह बहतरी मुकाबलों का यहां पर यह चौथे मैच का मध्यांतर के बाद का खेल देखा जा रहा है जबके बलेबाजी करने वाली टीम 101 रन बनाने है केबल पहली वोर में दो विकेट गबा दिये अंदर आती हुई गेन निकिल खंडल वाल की जगा लेने के लिए अदित्या साबू आये है देखिए यहां यह पहली तीन वोर तै करेगी कि जीत किसके पक्ष में होगी यहां अगर बताया जाए तो चैलिंजर्स ने तो फिलहाल इस मैच पे अपना कवजा कर रखा है बढ़िया गेन कवर्स में जा रही है शेतरक शकाय उठाए तीन तीन लोग दौड रहा है एक के पीछ एक और गेन वापस आज 35-37 डिगरी सेल्सियस के दरमें तापमान नजर आ रहा है यह गेन सीदी ओहो बढ़िया शेतरक्षन अच्छा तालमेल दोने के बीच सरानी यह खेल पिकेट की पर अपने खिलाडियों को मोटिवेट कर रहे है अधित्त सावू गेन अवाम हैं कोई नुकसान नहीं होगा रन जरू मिलेगा कि अब एक दूसरे के लिए दौड़ पड़े हैं तू उर्थो नतीजा दो रन आसानी के साथ वन पॉइंट फूर ओर तेरा रन दो विक्टो का नुकसान ब्लाक फोल करने का प्रयास गेंद एक रन आसानी से जुड़ जाएगा एक कदुका रनों के साथ में स्कोर दीरे दीरे आगे बढ़ रहा है जबकि यहाँ चौदा रन बने है यह गेन हवाँ में सफर करती वही कितने रनों के लिए भाई देखे ज़रा गेन देखें सर बॉल बहुत असर ज़र ज़र मागा नज़र देना सांगा बॉल देखें और दूसरे और का समापन किया छे रनों के साथ में रन जाकर बहुचे बीस रनों पर दो और के समापती पर काफी शानदार खेल यहाँ पर दिखाए दे रहा है दोनों टीमें एक दूसरे के साथ में क्योंकि जहां तक का सफर है रन बनान 101 जो दोर में बीस रन बने है इसका मतलब आप सही रास्ते पर चल रहे हैं यानंतर चेंडू सो पोला जाते तो वसिमबेग चाहता मदे वसिमबेग आपन करनदार आहाथ आनि करनदार पदाला साजेशी आपन खेली केली स्पोटक फलंदाजी केली आता मातर गोलंदाजी जिदुरा आपले खांद्याबर वसिमबेग लेक्स टिकला जानार चेंडू आनि हाँ वाकन पसंद केले नाही आनि चेंडू सीमा रेशाव लंडून गेला तो चार दावान करता चांग ला कट जातो ये चेंडू परत सीमा रेशिकले आनि बैक तु बैक फोर याडिकने बगेरा मेरता है ये दोन चावकरांचा साइयने दावसंग्या अठाविस्वर जाउन पोस्ते इधे मातर दूस्तरीय शटका मदे बसिम बेगला पाटवपाट सवकार लगाऊन फलंदा सांगता है कि तुमीज अश्या धावाजमा केल्या तेच काउशले आमचा कले पने करन हाँ क्रिकेट आहे अनि क्रिकेट मदे कुनी लाहान कुनी मोठा नस्त करन वयाच्या 15 वर्षी तेंडूलकर जमा खेला लायतो त्या वलेस कपिल देव सारका महान अनि दिग्गस सुनिल गावसका सारका महान अनि दिग्गस केलालू तेचा सोबत खलेता नापन पाईलेलेद मनु क्रिकेट लाहान मोठा नस्त क्रिकेट मोठा नस्त यास चेंडू हावेद शत्रक्षक खाली आनि हाँ गड़ी बाद हो तो याड़ी कानी वस्यम बेगला मेलना रहा पहला गड़ी बाद करतायत 28 पर तिस्रा गड़ी बाद यान तर गोलना जी करता वस्यम बेगला तयार होत तो ये तेचे आजू तीन चेंडू बाद केट नविन फलंदा यतेत मैदानावर स्रिनाथ स्रिनाथ राजहन्स डेड़ बॉल दिला पंचाननी ग्राईयन आही करता सकड़ पासन उबर हाऊन संध्याकाल परिंत पंचगिरी करने उड़ सोपन आईए चेंडू हावेत नहीं तोए केवल एक धाव वसिम्बेग पुना एक दा अपला संगाला चंग लिया सिदितान्याच अपरेत न करतो है 21 वर तीन तीसरे शटक पूल न करता है शवर चेंडू वसिम्बेग सा मिडल स्टिक वर चेंडू पाया वर जोना दरला अनि या बरबर वसिम्बेग सा शटक समते ते वह एक उन्दाव संग्या 21 तीस तीन गड़ी बाद आनि तीन शटक पूला है इदे आपन बगतों चवते शटकाला प्रारम बहुतो है तो कमेंटरी बॉक्स से इन नी आनि शुबम मालानी आनि स्रिनात राजहन्स मैदानावर नावंदर अंचे हातर चेंडु आहे वसिम्बेग नंतर आनन नावंदर बरकट लेला चेंडु पंचान सा वाइट सा इशारा दावाड ते एक उन्दाव संग्या तीस मिडल स्टिक वर्चा चेंडु तो जातो है मिडविकेट चेंडु परत देतो है तो परेंद एक धाव आग दीस सा जमाव इल एक इड़ी दो ये धाव अन्ने धाव संग्या अटिक वारता ना दीस्ते अपलला टारगेट सांग्य दे दो बेचली चेंडु द बाहत्तर दावा करेंचर जिंक्न्या करता आणि योड़ा मुठा टारगेट आहे असा वाटत नाहीं पनमात्र क्रिकेट मदे असंबव असा कही नस्ता अलके हाता निक्या बड़ एक धावा करता पावलबाहर कालित माघार यालित वाह सुन्दर्शत रक्षन अनन्नावंदर उत्तम मारा करता हैत कॉमेटर बॉक्स एंडनी गोलंदाजी मदे विवीपता आनता हैत आणि फलंदाजी जशी तैन्नी स्पोर्टक के लिए तशीच गोलंदाजी जी आपेक्ष्य तैंचा करना तैन्नी स्वताथ जंप लगावली आपलेची इंडूला गेन्यासादी पन तित परंद देजाओ शकलनाई आनि एक धाव तैंचा खात्या और जमाओते मैदान बरन हलोच सावेची जुलूक एसी सा फिलिंग देते आपलेचाला विस्तिरनासा मैदान आनि या डूंगराचा पाइथ्याशी वस्तेला हाँ एमाइटी सा परिसर गाबाचा स्वरू शहराद जालेला आपलेला बखेला मिलते उन्चा उन्चा हिमार्थितना नावंदर पुना एकदा गोलंदाजी जमार गाबर ओ चांगला प्रेतन जर्द आपन क्याज गेतला स्था तर कदाचित यास परदेतले आपन जॉंटी रूड दाला स्था खुब उत्तम प्रेतना आपला वसिम बेक सर जॉंटी रूट चा सार का प्रेतने केला देन्नी नावंदर बन बाउंस चेंडू उत्सल ला जाईल के वर एक दावानी है शटक समते चार शटकांचा समाप्ती वर एकुन दाव संग्या दाली थी खुब सुंदर प्रेतने केला वसिम बेकनी या शटका मदे स्कोर जाले लाए तो एकुन चावतिस दावा चार शटकांचा समाप्ती वर या टिकानी शुबम माला नी करता है चाहा दावा काड़ू तर चार चेंडू स्रिनाथ करता है शुबम माला नी चाह शुबम माला नी चाह बात चाह तो याव याह याव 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 यार वा सिम सभवर स्ट्रेट रायव यत्वे अनि याँ चार दावा खुब लाम परेंतवा उन अलवाई जापेट ने केला अनि याँ चार ब्लोक कराई जापेट ने केला यॉर कर कलिनेज अपरेद नौत अपन मात्र फलंदाज अगदी चानक्ष तैनी पाहिल उडखल आणि तचा हीतु तेचा लक्षा दाला मनुन केवल एका धावे करता देनी चेंडु हलुवर तोलून एक धावा अपला खाते वर जम्मा केली वसिम बेग दोन चटका तेरा धावा देत एक गड़ी बात केला है मिडल स्टीक वर गेलेला हाँ चेंडु वसिम सारांचे कवतु केले जाते तेचा संगा करना कि उत्तम गोलंदाजी करता हाँ आपन आज उन ये चटका दे दोन चेंडु यहना बाकिया है कलक स्टोक लोंग आफ वर न चेंडु परजातो है आणि या बरो बरज वसिम बेग एक चांगला चेंडु टाकता न आपलेल दिसता है जावलेज ना बाजालेज चालीज तीन गड़ी बाद आणि पाच्वेशटका द्लाज शेवट्चा चेंडु वसिम बेग्यांचा समोर फलंदाज तो शुबम हावे एतना चेंडु प्रवास करतो है किती दावात हैत बगुया केवल एक की दोन वाह यह लाम अंतर आनंतर केवल एक दाव जमा मिलीते तेमा शेत्रक्षकाचा काउशल ले अपला लक्षा दिरते आणि या बरुबर चार शेटकंचा खेल समतो है तेमा एकोंदावा एक सहां चेंडु चार दावा कालुन तर शुबह हम अपन सवदा चेंडु तेरा दावा कालुन करता है चेंडु शिल लक तीस दावा पाईजेट साथ आनि टार्गेट दिले ले देक्षे एक दावांच या पुर्चे दावा कशायता है ते सांगन्या करता अपलेशी जुड करता है जे ददितलें एक कालुन से सांगनों गईटा था पुर्चे चौर्चे कालुभ तेसा है करता है तो अज करता है तक कन 잘못 स्तिता मान पट्रागे हम अजया सर्भा दोरभरे भ Herr झाल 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 से साथ रंस चाहिए साथ प्रिकेट्स इंटेक्ट है शुनात राजंस और शुबं माला ने आँ भया यह अपडेट ने हो रहा है इसमें हो यह गलती हो यॉर कर लेंग बहुत अच्छे गेंद और अच्छा खेले इसको मिडविकेट के तरफ फ्लिक करते वे दोर अनासिल किये शुबं ने फर्टी त्री फर्टी फर्टी उन्तीस गेंदे अठावन रंस कुपसूरत कवर ड्राइब स्वीपर कवर मौजिद बहुत शांदर फिलिंग और रिडन सिर्फ एक रनिहा मिलेगा बले बाजो को चवालिस परतिन और यह क्या आच हो जाएगा विकेट नमबर चार रेनिगेट्स के लिए यह सकते लिएर मौजबर बले बले बलेगेट्स की लिए जबर विकेट्स परत्से आच हो जाएगा झातादी पर फिलिए आच हो जाएगा बले बले परकार रेनिग कासी विलें और रिनिगेट्स का स्कोर है चब वालीस पर चार फोर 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 अफटर फाइप पांट्री अधित्य जेत्लियाने बलेबास मुड़ा इसको स्कोर लेकी तरफ किलाडी महापर तैना थे एक ही रन मिल पाएगा उससे ज़्यादा नहीं पैतालिस पर चार तेज रन शौर्ट फाइन लेक पर किराड़ी थे लेकिन गेंद उनके हाथों में जाने के बावजूद एक रन की दौर लगा चुके है बलेबास च्छे अलिस पर चार पच्छीस गेंदे पच्पंड रन्स खराब गेंद पनिश कैस को मिड विकेट के उपर से ग्राउंड के बार जाता वह यह सिक्सर बड़ी असिक्स आख्री गेंद पर यह शांदार सिक्सर लगाते वे बड़े स्टाइल में पचास रन यहाँ पर टीम के पूरे वेर रेनिगेट्स के बावण पर चार चे ओर की समाप्ती रेनिगेट्स बावण पर चार चौबिस गेंदों से अब उनचास रन्स की जरूरत 24 बोल्स 49 रन्स तु बिन कि बावण wrap मिझेट्स की जरूरत कि बावणे के लिए स्टाइयर वेन Jeugdे यहाँ कि वे पर चार लेह भी में पर चाहस्जत जरूरत अच्छी कोशिश महापरशु बंकी डिरेक्ट हीट अगर हो जाती तो रन आउट हो जाते गिवप किया था शुब हमने शायद निकिल खंडल वाल थे हमाँ पर बड़िया पिकपर थ्रो एजट एंड गौन इस याउट यहाँ यहाँ तक समझ में आके एज़ोती भी गेंग गई है बड़ी खुब्सरत गेंग थी है मौमद हिलाभी की पहले गेंग पर कौट बिहाइंड हुए है अधिते जेतलिया की बड़ी विकेट यहाँ पर गिरी है रेनिगेट्स की आदी टीम त्रेपन के स्कोर पर आउट हो चुकी है 53-5 22 गेंदे 48 रंस शुमम अभी भी अठा रंड बना कर खेड रहे हैं शुमम जैन रंचाते थे ने बले बाज शुमम सुमम नी और दोनों ये एंड से शुमम 21 गेंदे 48 रंस साथ वे वर्का खेड जा रही है मोडा इसको मिड विकेट पर खिराड़ी मौजुद है सरकल के अंदर रोका गया सिर्फ एक रंस मिलेगा 54 पर पांच शुमम जैन आप स्ट्राइक पर होंगे 18 रंस बना कर खेड रहे हैं तेजी से रंस बनाने की जरूरत है रेनी गेंट्स को बहुत तेजी से रंस बनाने पड़ेंगे इस तरह से बिल्कुल इस तरह से रंज बनाने पढ़ेंगे बहुत शांदर सिक्सर मिड़ विकेट के उबर से यूज वन अरे भाईया थोड़ा से अपडेट नहीं हो रहा है वो स्कोर है साट रन सिक्स्टी फॉर फाइफ उन्नीस गेंदे एक तालिस रन बड़ा शांदर स्टो खेले शुमम जैन उन्नीस गेंदो से चवबीस रन बना कर अच्छी बले बाजी अच्छी कोशिश में जुटे है शुमम फिर से एक अच्छा शॉर्ट और ये गेंदे सी दी गई है बाउंडरिन एंपार चार रन बोलर और अमपार के सेर के उपर से खिला गया है शांदार स्ट्रोक और क्या शांदार बैटिंग करे शुमम जैन चावसट पर पांच साथ ओवर किस समाप्पी पर साथ के बाद चावसट पर पांच अटरा गेंदे साइथिस रन्स 12.33 is the required run rate अठरा गेंदो से साइथिस रन्स चाहिए और पावर प्ले बैटिंग का एक ओवर का होगा यही शायद बले बाद कुछ सोच रहे हैं अब तक लिया नहीं है चौसट पर पांच यह स्कोर अठरा गेंदो से साइथिस रन्स चाहिए रेनिगेट्स को अठरा गेंदो से साइथिस रन्स चाहिए रेनिगेट्स को खिराडी नीचे आ रहे है लॉंग आफ पर बढ़िया कैच और जिस तरह से कैच लेने के बाद सेलिब्रेशन वहाँ पर किया है लेट अठरा गेंदो से साइथिस रन्स चाहिए रेनिगेट्स को जैन अभी भी क्रीज पर मौझूद है अठाइस रन बना कर खेल रहे हैं शौट अच्छी फिल्डिंग रन आउट की अपील लेकिन क्रीज में पहुंच गये है ओमकार निकम 65 परचे 16 गेंदे 36 रन्स तेज तरार स्ट्रोक थोड़ा सा मिस फिल्ड और गेंद रोप को टच कर गई है चार रन अच्छी बल्यबाजी करे शौबम जैन बहुत शांदार यही बल्यबाज रिनिगेट्स की नया पार करा सकता है इसमें वो दम नजर आ रहा है शौबम 69 फॉर 6 अब पंदरा गेंदे रह गई है और जीत के लिए रिनिगेट्स को चाहिए 32 कोई साथ देने वाला चाहिए शौबम का जी है बिलकुल पॉसिबल है शौट तेस तरार लॉंग आफ से जब तक किलाडी जाते बढ़िया फिल्लिंग सिर्फ एक ही रन दुसरे की तलाश में थे मौका देख रहे थे कि कब महाँ पर थोड़ा सा फंबल हो और दुसरे का मौका बने लेकिन एक ही रन मिल पाया ओ बोड़ो गए फुल टॉस बना देवे खेलना चाहते थे यार को गए बले बास ओमकार निकम की पारियां पर खत्म होती भी विकेट नमबर साथ सत्तर पर साथ 13 गेंदों से 31 रन चाहिए सत्तर पर साथ लोंगान के जाने खिराडी मौजूद है एक एरन मिलेगा आठ ओर के बाद रिनिगेट्स 71 पर साथ राम मिलन जांगिल आये है नए बले बास 12 गेंदे 30 रन 2 ओर से 30 रन चाहिए ये ओर में रन्स निकालने होंगे बले बास को शुबम जैन अभी भी एक रिस पर मौजूद है बहुत उंदा बले बाजी कर रहे है 33 रन बना कर राम मिलन देखना है कि बले बाजी आप कैसे करते हैं पिछले ओर से 7 रन आये हैं और 2 विकेट्स कोई है रेनिगेट्स ने 9 ओर की शुरूआ कैच का शाउट खिलाडी नीचे आ रहे हैं मुश्किल कैच लेकिन पकड़ लिया है कैच को बढ़िया कैच 8 विकेट्स का पतन होता है रेनिगेट्स ने बले बाज क्रीस पर पहुंच रहे है यूसुफ पठान पठान पावर दिखाना होगा यूसुफ पठान की याद ताजी करनी होगी इस बले बाज को 71 पराट 11 गेंदे 30 रन पुल्टास और इसको मूलना चाह रहे थे स्क्वाइर लेक के पीछे खिलना चाह रहे थे गेंद गई 72 पराट यूसुफ पठान ने स्ट्राइक रोटेट किया है ये बले बाज के पास में स्ट्राइक चाहिए 9 गेंदे 29 रन पुरी टीम वहाँ पर देखे डगाउट के पास खड़ी हुई है चाहते के शुबं तेज तरार स्ट्रोक्स खेले कैच इट का शाओट बढ़िया फिलिंग पुर्ट बढ़िया फिलिंग फुल टॉस बना देखेला लॉंग उन पर एक रन मिलेगा जी एमजे चैलेंजर्स ने इससे पहले कि जो दो मैचेस थे वो जीते हैं और यहां पर भी ऐसे लग रहा है कि बहुत मस्बूत पकड़ बना रखिये इस मैच पर छोड़ेंगे नहीं आसनी से साथ गेंदे सताइस रंस चहातर पर आट सवरब बढ़िया शॉर्ट लॉंग आफ पर बिल्कुल सीधे खड़े किया था कि राड़े कोई एक रन मिलेगा नौ के बाद पचचतर पर आट छे गेंदों से चब्वीस रन चाहिए बहुत मुश्किल काम लेकिन स्ट्राइक पर होंगे शुबम जैन 35 रन बना कर खेल रहे हैं छे गेंदे 26 रन रेनिगेट्स के लिए एक्वेशन अतना तेज तर्यार ये स्ट्रोक नहीं है रन नहीं मिला रन लेने की कोशिश भी नहीं की पांच गेंदे 26 रन अब चार गेंदों से 26 रन चाहिए 75 पर आठ आख री ओवर चल रहा है और सिर्फ फॉर्म जैन आउट हो गए है आखिर कार लॉंग ऑन पर पकड़े गए नव विकेट गिरा है रेनिगेट्स का यहीं मिला रहा है और तीन मैचे इसमें से तीनों भी जीते हैं GMJ चैलेंजर्स ने कॉंग्रेचुलेशन्स सिर्फ और मुनेटी से रहे इस मैच की बहुत अच्छा खेले पुटास गेंद पर खेला इसको मिड़ान शेतर से गेंग जा रही है एक बड़ा स्कोर यहां पर खड़ा किया था GMJ चैलेंजर्स ने और यह ओल आउट होने जा रही है टीम रेनिगेट्स ओल आउट हो चुकी है और इस मैच को जीत लिया है GMJ चैलेंजर्स ने तीन में से तीन मैचे जीते हैं चैलेंजर्स ने Congratulations once again. Student of the match, Rahul Pawar. दो विकेट्स उन्होंने लिये है, Rahul Pawar ने. और सिय की तरफ से, मैन अफ दिमाच है, वसीम बेक, दी कैप्टन. तो चौबीस रन्स से, GMJ Challengers ने इस मकाबले को जीता है, और अपने तीनों मैचेस जो खेले हैं, वो तीनों के तीनों जीते हैं, GMJ Challengers ने. ट्मिट्रें 90 शों आप एढू सर्वंगë ओिपक्तीक अवगारा, प्टेश know धिकते हैं, GMJ on mcks एप तीनों, सकते हैं, GMJ informação आप आप से, extremes, पनलप्वाई आप मेचे हैं और ज्म्तमें. झाल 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 सब बैक्समन लाइए ना जल्दी से झाल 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 अभिजीत काकड़ानी संकेत माजन माईदानाब राहे से ये सचीन सोनी चांगल कोडिनेशने सगल्यांच पन मातरी थून सोला धावा प्रत्यक्षटकालाजर कराई चास्तील तो त्यावलेस मातर फलंदाजी करनारे संगा वर्थोलासा प्रेशर आलेसार कवट्थ आणि सचीन सोनी अपलेशन कातला पुर्जाच जंडुग्यों तयार होता है एक उन्दाव संक्या जी आहें त्यादी संत गतीने तयार होता न दिस्ते एक तीस तिन गड़ी बाद किंग राइडर्स सोनी सर शैतरक्षन लाओन गेता है उत्तम स्रोग पॉइंट अनि कवर गली चे दिशन चंडुग्यों जब रंद पर दिल यहां डीप पॉइंट वरन चंडुपर दाला दोन दावा तल्ड़कवन्यासा प्रेत्नेगला चे दुपर लिवरा लाणाई आनि एक सांगला चे दुटाक्ता न दिस्ते चे चिन सोनी पुणा सोनी सर तयार होता है समुर्चे इंटनी गोलंदाजी करन्या करता संकेत महाजन चेंडु स्रीमारे शेकले तो दोन शेत्रक्षक धावता है उचला चेंडु आताथ दिला तैनी डायू लगवली पन मात्र धावा गेने पासुन वाच्वू शक्लिनाई अप्रतीम शेत्रक्षन आज यास परदेजा दूसरा दिवस अड़े आपन वक्तों एकुन सववशटक चालेले तैनी शेवट्चा चेंडु डाकता है सीए सचिन सुनी चतिस दावा तीन गडिबाद साहाशटकंचा खेल संपला पस्तिस दावा तीन गडिबाद संकित माजन दावा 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 चेंडु त एक चावकाराचा सायान तर आकरा चेंडु त साथ दावा कलुन खेलता है ते अभीजीत काकले सीए तेनसा मातरा अजन खुटला चावकारालेल नाई तार्गेट आपला थुड़स मुठो तन दिस्ते प्रत्तेकशटकाला 20 दावा पाईजे जिंकने करता क्रिकेट मदे शक्किया शक्कियास्त कहिस नस्तफक्त प्रेत्नाची पराकास्टा करावी लागते आणि ती पराकास्टा करतात्का फलंदास बगुए कुप बाहर आलेट आनि नो बॉल यहाँ टिकाने पंचाने डिकलेर गेला कारना तेन्चा आपेक्षा नौती त्याना कि आशा पततीना फलंदाज एकदम पुढे उन खेलतील मला अनि मनुन त्यानचा तोल गेला अनि चेंडू मात्रवास देस्टिक अनि पड़ला त्याला पंचानी नो बॉल मनुन गोश्टित केलेले एक वेगला शॉट खेला इसा परेतन गेला याला स्कूप आसा मटल जाता क्रिकेट चा परिवाश एतानी दिलचान स्रिलंके चा खेलावने हाँ शॉट शोदून काडलेला होता पंट्यान अंतर साउशो दनाथ आपलेला कूप भर पड़ले ची दिस्ते पराध इथे करा कि वा मरा आशापद दिने दोनी फलंदा जानना तैंची भूमीका पार पड़ावी लागना रे दावांचो ओजवाड़त चाललेले आणी हे ओजज़र कमी करायचा असतेल तर मातर एकेरी दावाननी तुम्हाला काईच फरक पड़नार नाई चौकार आणी शटकारांची आ लून काड़ता है ते करन चेंडू अजूनी भरपूर शिल्लका है विस बॉल मदे शाद तर दावा करायच ओध्या इते मातर मराठी मत नजर सांगावतर फलंदाजानी नांग्या टाक ले आता असम अटल तरीकाई वाउगठर नार नाई करन स्ट्रोक जे पाईज़र आक हे जे शटकाई यह शटकादून खुब काई शिकायला मेड़ेला आपलेला आनि सोनवने करतायच गोलंदाजी क्या बले तीन धावा दिलेलेले तेननी शत्ररक्षना थोड़स बदल करताना दिसतायच जागा बदलली जाते सूरी अस्तला जाताना दिसतोये आनि आज यह स किंग्स राइडर्स समुरून सोनवने विद्यार्थी आहे आनि ते गोलंदाजी करतायच तेनचा समुर अभी जीत काकड़े 17 चिंडूत आठ धावा यह नव परवड़नार समी करना है पंते परवड़ेल कदी जावलेस जवकार्षकार दिले तेमा सीमा रेशा बाहर चार धावान करता क्रिकेट संपत नहीं आसाज आप लेला ही क्रिकेट बगयाला मिलते संकेत महाजन 13 चंडूत आकरा धावा कड़ून खेलता है तर अभी जीत काकड़े 15 चंडूत आठ धावा एकुन धाव संक्या 38 तीन गड़ी बाद एक आजूना प्रतिम चंडू आस काए नाइट राइडर संगा चाए अगेंस आजो संग है सिए स्टार्स खरज यांचे स्टार्स समक्ता ना दिसता है आणि ते दिवसा तारे दाखोता है फलंदाज आनना अनेक चेंडू कनेक्ट होत नहीं मनुन फलंदाज रिटार हट जाले लेत ते मैदाना चा बाहर गेलेत तैननी जागा भरून काण्या करता अक्रम ख्यालालोला मैदान और पाठाव लेले स्री निवास स्कुल करनी चेंडू हवेतन प्रवास करतो है आणि हाँ विसाव लातो शत्रक्षागाचा हाथा तो जे माँ विसावतो है ते माँ फलंदाज ला सुद्धा बाटते कि माला विश्रांती घेटली भाई ये पनमातर ती आपला तंबूद जाओन चाउथा घड़ी बाद होतो है सोनी साना नी यादी उत्तम शटक टाकला नी इत्त मातर तेननी एक सुन्द रासा जेल गेउन एका चांगले फलंदाजला बाहर पाटवला साकेत महाजन 15 जंडूद 15 दावा आणि स्री निवास कुल करनी ला मातर अपला खाता उगणन बाक किया है रोज नौ सामने दिवयाची जागा सुर्याची जागा दिवय घेताना दिस्ताथ संध्याकली स्कोर आहे त्रे चाड़ी च्यार गड़ी बाद आणि आठवाशटक चाल लेले तुम्हाला इक्वेलेशन सांगतो है 17 चेंडू 51 धावा एक इकड़े आनि तिकड़े प्रमिन बांगर सर उन्च पुड़ा खेलालू है ताकत वर खेलालू है अनि अन्चे ताक्ती चा काई उपयो गोतो है का किमातो है आपले संगाला उत्तम फलंदाजी करून एका चांगले स्तित आंतात का बगुया दोगांची दाव संक्या 0-0 संगाची दाव संक्या नाइट आईडर संगाची 43 पास गड़ी बाद प्रत्तेक शटकाथ 27 धावा पाईजित तेवलत ये सोप नहीं है प्रत्तेक चेंडूलत सवकार जरी लगवला बांगल सर तरी तेवल्य धावा येन शक्के नहीं है इतुन मात्रपुडे चार चेंडू जरी गेले थर शटकार जरी आले तरी तेवल्य धावा होन शक्के नसेल 15 चेंडू 70 धावा चवरी चड़ी स्वर पाच आणी स्ट्राइक येतायत स्रीनिवास कुल कलने संध्याकली चेंडू जर्मा उत्तरतिला लागता तेमा आगदी संव में वातावरं तयार होताना दिस्त साताराचे खंडूबाचे डुंगराचे वाईथाची ये हिर्वली वर हे सामने चालेद सीएपील काट नो बॉल इत पर इंत संगीताचा सूरा एकाईल मेडाला पर मात्र हाँ नो बॉल सांगीत ले बरबर बेसूरा जालेला सूर होता इत मात्र पंच देताएथ फ्री हिट्स आईशारा आणि त्यातुन काई निश्मन ननिक्त हे पाहन्या करता प्रेक्षक उत्सोक स्रीनिवास कुलकरणी ने दोन चंडू खेले दाऊ मात्र मेडाल नाई तो काट बेंड जाला होता त्यावलेस नो बॉल होता कड़क स्रोक के बड़ एक धाऊ मिलेल बांगर्चर सांगता है धाऊन जाऊ थोड़ा उशीर जाला चंडू याएला आणि या ठीकानी दोन दावा पूर्णा सकड़ी आठ वस्ता सुरू जालेले सामने रातरी साड़े आकरा तो बारा परनेता सालता है एका वेगल्या धाटने ना ओहो हो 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 तैन्नी जज्जमेंट नाई यतला परन दावा मात्र तैन्नी रोख लेले आहे चंडू सीमा रिशा पार करून गेला नाहीं आठ वेशाटका चा खेले जमा सम्तवे तैबलेस आमच्या स्कोर बोर्ड वरेत वे दावसंख्या ती एकोन 49 लास आप 5 विकेट और 8 ओर इस दर कम्लिटेट इथा मातर पावर ओर सांगता है पंचा तुम्चा घूगे दिख़े कोप्रयाद बसला दाखवा देला याई त कोप्रयाद पावर ओर आणि गोलंदाजी सोपोली कोणाला जाते बगुया सयम 32 दावा पाविजेत प्रत्तिक शटकाला सहा साच 36 होताथ आज़ुनी आपक्षा है हिंदीत मतला जाते कि उम्मीदों पे दुनिया कायम है और आशा या आसलेट पाविजेत प्रभीन बांगड एक चेंडुत एक दाव काडुन खेलतायत फलंदाजांचा फली बदलन्याचा प्रयोग बक्तोय आपन दोगान नी पाच चेंडुत साद आवांची पाटनर्शी भूभी केली आणि पात्वा सामना संपने चमारगावर के वड़ बारा चिंडुन सा क्रेशिल लग गेंदबाजी में जिस तरह से परिवर्तन हुआ है श्यत्रक्षन में भी परिवर्तन नहाटा गेंदबाजी कर रहे है आगे आकर के लिगे गेंद हवा में है और ये चाहते हैं कि अगर क्यांच भी लिया जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा और इसी के साथ में बांगल सर के खाते पर एक रण जमा होता हुआ ये पहुचे दो रणों पर स्रीनिवास कुल करनी चार रण बना कर खेल रहे है सूरज आखों पर आ रहा है और शायद कि आपका इस्तमाल करके इसे ताला जा सकता है सूरज की दोसने का परहेच किया जा सकता है इसदर में शाम नहाचा की गेन सीमा रिखा की दरब जा रही है और यहां ये शांदार चौका आखरी में कुछ तो करके दिखाए कि जो जिम्मेदारिया हम पर है हम उसे भली बाती निभाने की क्षमता रखते हैं प्रयास कर रहे हैं स्री निवास कुल करनी पाच गेंदों में हाट रहे हैं ये गेन हाथ में जा रही है और या फिकेट का पतर स्री निवास कुल करनी जिस तरह से खुल कर खेलना चाहते थे इसके बाद में होने वाले मुकाबले के लिए क्रिपया हमें सयोग करें जिनका शेतरक्षन है वो टीम जल्द से मैदान पर आ जाए चे विक्टो का नुकसान चोपन रन और अब आपका इक्वेलेशन बनने जा रहा है नव गेंदों में साट रन और ये संभव नहीं है क्र नुगिंदेशेश सयम नहाटा ये गेंद पटकी हुई सीधी विकेट के पर के दस्तानों में ये शोदीप आया है ये गेंद सीधी खेली गई केवल एक रंदेगी और यहाँ बांगट सर कह रहा है कि बल्ले बाजी तो मुझे भी करनी है हमारे भारती टीम के कप्तान विराट कोली अठ्रा नंबर की जर्सी पहनते हैं जर्सिया बहुत कुप बाते करती है खिलाडियों के साथ 45 नंबर 10 नंबर ये पूरा छोड़ कर निकल गए थे बाहर और यहाँ पर इसी के साथ में नव और की समाप्ती 6 गेंदे बच्ची है और आपको रंबनाने हैं 6 गेंदों में 50 उन साथ रंबनाने है पंसामन दावा सहागड़ी बाद एकुन साथ दावा पाईजित्या सहाचिंडूत चलिए आखर इच्चे गेंदों के लिए किसी बुलाया जा रहा है चाजेड आ रहा है चाजेड आया है आखरी च्चे गेंदे डालने के लिए और यहां अगेंद हवा से सफर कर रही है सीमा रिखा के करीब से यहां चार रनों के लिए सीमा रिखा लांग कर चले गई और इसी के साथ में उनसाट रन बन रहा है किंग्स राइडर के हवा में है गेंद यह चेरन बनेंगे शायद जी हाँ यह चेरनों का इशारा गेंद बाहर चले गई कुछ गेंदे बाकी दूसरे गई के लिए दोड़ना चाहते थे वहां पर मना किया बढ़िया और यहां पर विकेट का पतन उताओ नजर आ रहा है प्रभीन बांगर सर बाहर आये बाकी कम पुरा की अविकेट की पर ने केबल दो गेंदे बाकी रह गई है मली सर आप से निवेदन है के जल से जल अपनी टीम मैदान पर लाएंगे लास्ट दो गेंदे खेलने के लिए 48 रन बनाने हैं और यह क्रिकेट की परिवाशा के बाहर है अउपचा रिक्ता और यह गेंद हवा में सीधी हाथ में आट सी मरेखा के तरव और यहाँ पर शायद इसे अच्छी तरह से श्यत्रक्षन किया स्वपनिल के द्वारा केबल एक रन मिलेगा दोनों बल्लेबाज इस तरह से जा रहे हैं कि मानो गुडबाय कर दे हम इस मैच को और इसी के साथ इस मैच के समापती आपने काफी अच्छी तरह से इस मैच को लगबर 46 रनों से जिता है और अमोल खंदारे सीए आप मैन ओफ दिमैच पुरसकार के हगदार हैं थोड़ी देर बाद यहाँ पर आपको नवाजा जाएगा सम्वानित किया जाएगा आपके साथ में इसके बाद जुलेंगे अडुकेट शाम देश्मुक और उनके साथ मिस्टर कुल करने झाल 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 गुगें, सरिया, अमुल काकड़े, आम माप करा, अमुल खंदारे, अमुल खंदारे आनि विध्यारथानपाई की कोणे, विध्यारथानपाई की कोणे रे, दत्तात रैजी, अमुल खंदारे सर आन दत्तात रैजी, प्लीज, झाल झाल प्लुी ऊत्तार है झाल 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 आप सभी का स्वागत है जबकि अगला मैच शुरू होने की तयारी में है दोनी संगाजे ट्वेल्थ में कर पे आ कोमेंटरी वोक्स मद्याल अदर बरो हील दोनी संगाजे ट्वेल्थ में पहली गेंदर लॉंग आफ किस्तान पर फील्ड हो ती भी सी ए कैपिटल वर्सेस सी ए चार्जर्स जबकि चार्जर्स कैपिटल्स बैटिंग कर रही हैं पहली गेंद पर उन्होंने खाता खुला सी ए राज़ेश हेडा और सारंग सराफ सी ए मैयर बम गेंद बाजी के लिए तयार ठीक कमेंटरी बॉक्स के एंड से बाए हाथ से और्टिफिकेट गेंद ठीक सामने गेंद उनके पैड़ पर लगने के बज़ाए बैट से टकराई गेंद और सीधे बोलर के फलो त्रू में गेंद को उठाते बिना किसी रहन के सी ए मैयर की गेंद अच्छा स्ट्रोक बिल्कुल दो फिल्डर के बीच में से गेंद कलात्मा ग्रूप से ऐसी मारे खाके बाहार पहुंची बहुत अच्छा स्ट्रोक सी ए राजे शेडा का बिल्कुल क्रिकिटिंग स्ट्रोक गेंद के लाइन में आए दो फिल्डर को देखा उन्होंने और बिल्कुल कवर और पॉइंट के बीच में से गेंद को निकाल दिया ओफ ड्राइ गुरूप में गेंद चार रन के लिए निकली बहुती सुन्दर स्ट्रोक हेडा के बल्ले से वे पहुंचे उन्होंने अपना खाता खुला चार रनों के सहारे टीम को पहुंचा दिया पांच रनों पर पांच रन बाए हाथ से गेंद थोड़ी से लेक्स्ट्रम के बाहर निकालने के तैयारी में धूरे मन से खेला गेंद थोड़ी सी उठी उनके अपेक्षा से लेक्स्ट्रम के बाहर की गेंद को फायदा नहीं उठा पाए गेंद सामने फील्ड होती भी बिना किसी रन के सारंग सराफ नौन स्ट्राइक करेंड पर एक गेंड पर एक रन बनाकर खिलते वे टीम पहुंची है पाच रनों पर इस बार थोड़ा सा एक कदम अटकर गेंड को बैक टुदी बोलर खिल दिया ओन साइड से दोड़ कर आकर फील्ड करते ठीक बोलर के पीछे एक रन से हेडा स्वैम पहुंचे पांच पर और टीम छे पर अब सारंग सराफ फेस करेंगे अगली गेंड को लेक्स्टम के बाहरती जगह बनाई और गेंड को उठा दिया देखना चौका थ्वा चक्का अमपायर का इशारा चक्के का तोड़ी सी शौटप प्लेंड जैसी गेंड उनको लेक्स्टम पर मिली आफसाइट की तरफ अपने आपको कमीट किया और गेंड को पुल कर दिया सीधे स्क्के अमपायर के ऊपर से डीपेट बैकवर्ड स्क्के लेग पर चक्का उच्चके के सहारे सारंग सराफ पहुँचे साथ पर और की समापती भी पहले बारा रनाएं पहले और में सीए कैपिटल्स का मैच चल रहा है सीए चार्जर्स के अगेंस में वे खेल रहे हैं फील्ड का अगर हम देखेंगे तो तीजगस के दाएरे पर तीन के लाड़ी आउन साइड में खड़े किये गया है एक सीमारिखा पर पीछे मिडाउन पर सीमारिखा पर आउफ साइड में है अगर हम देखेंगे तो पॉइंट पर एक खिलाड़ी कवर्स पर स्विपर कवर्स और मिडाउफ काफी उची गेंड है लेकिन बहुती आसानी से कैट करने की तैयारी में इतने आसानी से कैट छोड़ा कि एकागर नहीं कर पाएंगे इनके पीछे अपने आँखे नहीं रख पाए अंत में हातों का टाइमिंग उनका मिस हुआ गे पहले जमीन पर रगड़ती भी एक आसान सकाथ छोड़ा बैटसमन सारंग सराफ तयार है सामने से कौन बना कर गें अंदर आती वे हलके से टैप करके एक रण के लिए दोड़ पड़े दोनों भी लेकिन पहुँच चुके थे क्रीज में अंपायर के उपर एक आहा क्वेशन पूछा लेकिन अंपायर की निगाएं बिल्कुल गिल्यों पर थी सारंग सरा पहुँच चुके थे क्रीज में नौट आउट करार दिया किसी प्रकार की अपील को जो उत्साहा था उस उत्साहा को उनोंने कुछ परिवर्त नहीं होनी दिया स्कोर है चोदह पर आठरन बना कर खेल रहे हैं सारंग सी ए राजेश हेड़ा खेल रहे हैं चेरंग बना कर चार्जर्स को उतारा गया बैटिंग करने के लिए गेंद उनके पैड पर लगने के साथ ही निकली विकेट के पीछे विकेट कीपर के रूप में बिलकु विकेट से चिपके विकेट कीपर रूहन काला कल बहुत अच्छी गेंद बाजी की थी रूहन काला ने आज वही गेंद बाजी और स्टम के इतनी जादा बहार की वाईडी के लिए मजबूर होना पड़ा अमपायर्स को अधूरे मन से गेंद को खेला बैक टो दी बोलर फील्ड किया बम होती भी गेंद निकली बोलर के पास लेकिन किसी प्रकार की रन की कोई संभावना नहीं पंदरा रन कदम चुके फिर से तैयार हेड़ा खेलने के लिए एक कदम हट कर खेलने की कोशीश मैं मिडल और लेक्स्टम के तरफ गेंद जगा बनाना चाहते थे लेकिन हेड़ा इस बार कमिट नहीं कर पाए अपने आपका ओफ साइड में जगा नहीं मिली उनको गेंद को खेलने के लिए और के समापती भी दूसरे और के समापती पर स्कोर है 15 फिफ्टीन फॉर नो लोगाउज CA Chargers elected to field first, when they won the toss and decided to field first, CA Capitals are batting in the middle, their opening batsman CA Rajai Sheda is on 6 with 9 balls and Sarraf is playing on 8 with 1-6 He is now getting ready to face next delivery, the fresh oar is going to start from the commentary box end, Sachin is getting ready to bowl, readjusting his field now Long on and long off, is coming on the 30-yard circle, there is a two-fielder, one sweeper cover is going on the cover area, there is a man at mid-down on the boundary line and now he is getting ready This time ball, outside is relaxed, ball balloons in the air but there is a wicket-keeper before he could pick up wanting to run for a single but Sarraf says no, Heda coming back to on his pop-in crease and on his non-striker and score remains on 15. Next delivery Next delivery, baller again getting ready Outside is off stump again, it's a very good catch indeed Wanting to cut, wanting to cut, misses completely, ball taking the upper edge of the bat and going toward the gully region, there was a very good fielding, very good catch and very important week at Saran Sarraf returning back to his pavilion The fielders name, who caught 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 He Who caught From there And और सारंग सराफ को आखिरकार गेंद को नीचे नहीं रख पाएं और कैच के रूप में नए बैट्समन के रूप में राहूल बलोड आये हैं सीए सचिन कडू गेंद बाजी कर रहे हैं अच्छी गेंद की थी उन्होंने आउस्टम से बाहर की तरफ निकलती भी गेंद को हल के आदों से खेलने की कोशिश में मिडव पर तयार है आउस्टम के बाहर इस बाहर हमपायर ने थोड़ा सा जाचा परखा और फिर निरने किया की ये निशित रूप से वाइड का एक रन देना चाहिए उस एक्स्टर्स के रूप में रन पहुँचे पंद्रह पर पंद्रह रन एक विकेट के नुकसान पर अंदर आती वी गैन बैक टो बोल और बिल्कुल सुरक्षित खेतर में खेल दिया एक रन अविश्य मिलेगा बैट्समन राहूल पलवट को सीए राजेश हेडा को अबगेंद करने के तैयारी में निकल चुके थे लेकिन फिर से अपने बोली पर मार्क पर पहुंचते वे डिरेण के बाहर खेलना चाहते थे ओंस Эड में आहा निकली ये लेकिन उस आहा में अंपाइर के उपर कोई दबाओ की कोई नहीं अंपायर बिल्कुल डटे वे, मंजे वे, पूरी उनकी क्रिया होने दि और बाद में इशारा किया वाइड का उसे एक्स्ट्रेस के सहारे अठ्राह पर गैन पैड़ पर लगने के साथ निकली सामने अच्छी गैन बाजी हो रही है, गैन थोड़ी सी स्टम के लाइन और लेंद को बना के रखा है, उस वज़ह से जगा नहीं मिल रही है गैन को खेलने के लिए खड़े-खड़े खेलने की कोशिश में गैन के पीछे नहीं आ रहे हैं उसी प्रकार की गैन फिर से उनके शरीर के साथ साथ स्टम को टकराई इस बार असंतुष्टे अपने उपर टाइमिंग नहीं कर पा रहे थे और आखिरकार राजे शेड़ा आउट होकर लोटे पविलियन में तीन ओहर के समापती पर अठरा रन छे रन प्रती ओहर के अउस्सत से रन बनते वे तस ओहर के इस लिमिटेड क्रिकेट में मातर तीन ओहर में अठरा रन बनाना एक कसिवी गेंदबाजी का उधारन C.A. सचिनकड़ू ने इस ओहर में अपने तरफ से तीन रन खर्च किये और दो विकेट अरजित किये अपने टीम के लिए बदावलत C.A. कैपिटल्स को उन्होंने रक्षात मकढग के मोड पर लाकर खड़ा कर दिया है लेकिन नए बैट्समन के रूप में राहूल का साथ देने के लिए नौन स्टाइकरेंट पर C.A. अमर तवानी आ चुके हैं फील्ड को सजाय जा रहा है इस बार्ष टोग खेलने की मनशा जादा लेकिन मनशा के अनुरूप गेंद को खेल नहीं पाए हलके से बर्दिया मयूर माल पानी विकिट की पर दोड़ते पहले आए पॉइंट पर से वेफील्ड करते एक रन से संतुष्च दोन और बैट्समन उस एक रन के साहरे रन संक्या पहुंची वन नीस पर अंगली गेंद इस बार गेंद हवा में थी अलगी वोग स्तान छोड़कर वे निकले थे और आखिरकार एक रन के लिए आजादी दे बैठी बैठे दोनों बैट्समन के लिए स्कूर पहुंचा बीस पर दो विकेट के नुकसान पर चोटा वोग चल रहा है गेंद थोड़ी देर के लिए जमीन से रगड़ती भी निकली हवा में इस बार गेंद उनके बैट के जड़ से टकराई लुड की सामने आउं आउं आउफ साइड में फिर आकर फील्ड करते शॉट मिड़ आउफर इस बार क्लीन बोल्ड कौन बनाकर लगातार दवाव बन रहा था गेंद को मिडल नहीं कर पा रहे थे नियंत रन भरी गेंद बाजी करते वें सी ए कैपिटल्स के गेंद बाज टॉस जीतने के पशाद फील्ड कर रहे हैं वे जबकि चार ओर की समापती हो चुकी हैं बीस रन बन चुके हैं और पांचवे ओर की सिरुवात होने की तैयारी में हैं आप जानते हैं सी ए चार्जर्स को फील्ड करने के बैटिंग सी ए चार्जर्स ने अलगी टॉस जीता पहले फील्डिंग करने का निरने लिया और उसके पश्चाद सी ए कैपिटल्स बीच मैदान में खेल रहे अमर्टवानी एक रन पर है अब उनका साथ देने के लिए न के खित्मत में हर्शल पाट्नी और अमर्टवानी ये दो बलेबाज मैदान में हैं और शुरुवाते तीन विकेट यहां पर काफी जल्दी से खोय है कैपिटल्स ने तो जो निरने यहां पर लिया है निनाद एक रन यहां पर मिलेगा हर्शल पाट्नी और सी अमर्टवानी ये दो बलेबाज मैदान में हैं 21 रन तीन विकेट के नुकसान पर निनाद श्रीकांत अपना पहला ओवर लेकर आये हैं रोहन काला जी ने आज अच्छी गेंबजी की दो ओर्स के अंदर केवल पांच रन देते वे एक विकेट उन्होंने हासिल किया है निनाद की ये गेंब अच्छी गेंब कुछ देर के लिए हवा में जरूर लेकिन सुरक्षीद है और थोड़ी मीस्पील ही यहां पर होती हुई एक्स्ट्रा कवर्प्शेत्र में और इस बीच दूसरा रन यहां पर पूरा कर लिया है दोनों ही बल्लेबाजों ने तो इस दो रनों के साथ रंसंख्या आगे बढ़ रही हैं तेवीस के उपर और तीन महत्पन विकेट यहां पर खोये हैं कैपिटल्स ने तो अच्छी गेंद फिर एक बार फुलर लेंद की यह गेंद यौरकर लेंद भी हम कह सकते हैं इसे अच्छी गेंद बिलकुल और इसे सुरक्षात्मक तरीके से खेला यहां पर बल्लेबाजने कोई रन ही को नुक्सान नहीं हलकिसी हवा चड़ रही है मैदान में फिर एक बार लेकिन इस बार फिल्डर है और अच्छी फिल्डिंग इस बार तो कोई रन यहां पर नहीं मिलेगा खुब सुरसा बिलकुल हरा भरा यह मैदान MIT कॉलेज का और इस खुब सुरसे मैदान की उपर C.A.P.L. सीजन 14 चड़ रहा है सुरज धिरे धिरे पच्छिम की तरफ जुखता हुआ परच्छाईया थोड़ी लंब यहां पर होती भी निनाद श्रीकान की इस गेन को इस बार केला है कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच में से बिल्कुल सीमा रेखा के नजदीक अगेन को फीड किया गया और इस बिच एक रनी हांपर दोड़कर पूरा कर लिया है दोनों ही बल्ले बाजने रनसंग के आगे बढ़ती भी 24 रन तीन विकेट के नुक्सान पर तो जो हम बात कर रहे थे हैं यहांपर के CH Chargers ने जो टॉस जितने के बाद अगेन बाजी करने का निरने लिया है तो अब तक बिल्कुल सही साबित होता हुआ यह निरने तीन महत्पुन विकेट काफी जल्दी ही यहांपर हासिल कर लिया है और दबाव बनाये रखा है इस बार आफस्टम कवर करते हैं खेलने की कोशीश लेकिन ठीक से सब़ई नहीं पाये थे बल्ले बाज और काफी तेज गेन यहांपर होती भी बल्ले के बज़ाए पैड से टकराए फिल्डर मौजुद कोई रन यहांपर नहीं मिलेगा और इस तरह से यह ओर यहांपर समाप्त होता हुआ निनाद से श्रीकान का यह ओर नमबर था पांच तो इस तरह से जब पांच ओर का खेल समाप्त हो चुका है तो रन संक्या है 24 रन तीन विकेट के नुक्सान पर अमर टवानी खेल रहे हैं दो रन बनाकर हर्शल पाड़नी खेल रहे हैं तीन रन बनाकर निनाद में इस ओर के अंदर केवल चार रन दिये हैं और पांच ओर का खेल समाप्त हुआ है तो ड्रिंक्स मैदान में हैं अरे ज्हीं बनाकर दो रहे हैं झाल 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 मयोर माल पानी मली गेन बाजी करनी के लिए छटे और को लेकर हमारे दूर वाली छोर से इस बार गेंद कुछ देर के लिए हवाम है लेकिन सुरक्षीत हैं फिल्डर थे शॉर्ट विडिविकेट चेतर में लेकिन इसके बाजूत एक रन यहां पर पूरा कर लिया है अमर टवानी जी ने और इस एक रन के साथ रन संक्या 26 के उपर पहुंचती वी हर्शल पाटमी तैयार अच्छी गेंद इस बार मोड़ा है गेंद को और शॉर्ट स्क्या लेकिन तर में अच्छी फिल्डिंग के साथ अच्छा थ्रो यहां पर और उतनी अच्छी भागदोर विकेटों के बीच में इस रन को लेने के लिए तो एक रन यहां पर और जुड़ चुका है कैपिटल्स के खाते में और अब रंसंग के आगे बढ़ते भी 27 रनों के उपर तीन विकेट के नुक्सान तर बल्ली की अगली केंद थोड़ी सी दीमी केंद यहां पर समझ नहीं पाये थे बले बाज आगे निकल कर खेलने की कोशिश में थे और मुझे लगता है चाहो तो स्टंपोट यहां पर हो सकता था लेकिन विकेट कीपर ने इन्हें खेलने का मौका दिया है मल्ली की यह गेंद फिर एक बार अंद्रुनी किनारा लेती हुई विकेट कीपर के हाथ में और इस तरह सी यह ओर यहां पर समाप्त होता हुआ तो छे ओर का खेल समाप्त हो चुका है और चटे ओर के समाप्ती पर रंसंग है 27 रन तीन विकेट की नुक्सान पर अमर टवानी खेल रहे हैं तीन रन बनाकर हर्शल पार्टी खेल रहे हैं पांच रन बनाकर साजेदारी साथ रनों की हो चुकी हैं दोनों ही बल्ले बाजों के बीच एमाइटी कॉलेज का ये खुब सुरत सा मैदान है और अंगबाद शहर में बसा हुआ और यहां पर ये प्रत्विकिता चड़ रही हैं C.A.P.L. सीजन 14 इस प्रत्विकिता का आज का ये दूसरा दिन है कुल 9 मैचेस प्रत्य दिन यहां पर खेले जा रहे हैं अच्छा शौर्ट इस बार लॉंग ओन और लॉंग ओफ के बीच में से खेलावा च्छे रण रशल पाटनी काफी अच्छी बल्ले बाजी करते हैं और बिल्कुल जैसे देखा की गेंद उनके रीच में है तो बिल्कुल गेंद को बल्ले के बीचों बीच लिया और एक कड़ा प्रहार कर दिया था छे रण के लिए इस बार अच्छी गेंद आफस्टम के ऊपर तेज निकलती भी गेंद को खेला है कवर पॉइंट चेतर में सीमा रेखा के नजदीक गेंद को फीड करके वापस करते हैं दो रन यहां पर और जोड लिये हैं अपने खाते में तो रंसंक्या आगे बढ़ती भी 35 रन तीन विकेट के नुपसान था 35 और धीरे धीरे एक साजीदार यहां पर आ रही हैं हो रही है कैपिटल्स के बल्ले बाजों के तरफ से जिसकी जरूरत थी कैपिटल्स को खास तोर पर जो शुरुआ थी दोनों ही बल्ले बाजों ने तो रंसंक्या आगे बढ़ते भी 36 रनों के उपर तीन विकेट के नुपसान था 36 और त्री और एक अच्छी गेंदिया हम पर इस बार लेक्स्टम के बाहर ये गेंद इस वाइड गोशित किया है अंपायर ने एक रन अधिरिक्त के साथ और जुड़ता हुआ कैपिटल्स के खाते में तोर रंसंक्या आगे सदूतीस रनों के उपर पहुंशती है 37 फो थ्री फिल्डर है डीप एक्स ट्रक बरक्षेतर में एक रन ओ तो एक एक दो दो रन करते हुए यहां पर आगे बढ़ रहे हैं एक अधा छक्का भी यहां पर देखने को मिल रहा है और एक साजेदरियां पर बढ़ती भी नजर आ रही है अठरा रन अब तक जोड लिये हैं चोथे विकेट के लिए तो एक अच्छा लक्षे देनी की कोशिश रहेगी कैपिटल्स की अच्छा शोर्ट पॉइंड के तरफ एक रन और इस तरह से ये साथ वा ओवर समाप्त हो चुका है साथ ओवर की समाप्ती पर रन संग क्या है 49 रन अमर टवानी जी खेल रहे हैं चार रन बनाकर हर्शल पाटनी खेल रहे हैं 15 रन बनाकर और 19 रनों की साज़ेदारी हो चुकी है इन दो बल्ले बाजों के बीच सचीन कड़ू दो और की गेन बाजी की कोई मेड़न नहीं 15 रन देते वे दो विकेट लिए हैं मयूर ने एक और किया जिसमें तीन रन दिये उन्हें कोई सफलता नहीं मिली हैं लेकिन अच्छी के इन बाजी आज की हैं सबी के इन बाजों ने और शुरुआती तीन विकेट लेनी के बाद काफी दबाव में यहां पर डाल दिया था कैपिटल्स को और धिरे धिरे उस दबाव से बाहर निकलते वे कैपिटल्स के ये दो बल्ले बाज अच्छी बल्ले बाजी करते वे मैड़ान के बीच फिर एक बार मल्ली के हाथ में गेंद हैं दूसरे और को लेकर सी ए चारजर्स और सी ए कैपिटल्स के बीच का ये महद्दो पूर्ण मुकाबला अच्छी गेंद और इसे खेला है लंग ओफ चेतर में फिल्डर मौजुद केवल एक रन यहाँ पर मिलेगा और इस एक रन के साथ रंसन के चैलीज क्यों पर पहुंचती वे 44-3 इस मैच के बाद तीन मैचेस और आने हैं इस प्रतियोगीता के कुल नो मैचेस प्रतिदीन खेले जा रहे हैं फिल्टोस गेंड थोड़ी धीमी भी थी तो आगे निकलतावी से मोड़ा है स्क्वेर लेक्षेतर में फिल्डर मौजूद और एक रन यहाँ पर और जोड लिया है कैपिटल्स ने अमर टवानी जी एक एक रन बनाताव हर्शल पाटनी जी को खिलने का मौका दे रहे हैं और हर्शल पाटनी जी अच्छे शौर्ट्स यहाँ पर खिलताव है इस बीच अच्छा शौर्ट मिडविकेट और लॉंगाउन के बीच में से खिलावा बैतरीन सा सिक्सर और अच्छी सुजबुज और समझधारी यहाँ पर दोनों ही बल्ले बाजों के बीच मैं देखने को मिर रहे हैं जिस तरह से हम कह रहे थे कि एक रन निकालते वे अमर टवाणी हर्शल पाटनी जी को खेलने का मौका दे रहे हैं और हर्शल पाटनी जी बड़ी आशौर्स यहाँ पर खेल रहे हैं अपने टीम के लिए और धीरे धीरे रनों की रफ्तार को बढ़ाते वे एक अच्छा लक्ष दिनी की कोशिश और एक अच्छी साजीदारी हैं हम पर होती भी दोनों ही बल्ले बाजों के बीच मनली की ये गेंद इस बार अच्छी गेंद टपक आनेक बाद थोड़ी उची उठती भी गेंद और बल्ले का बाहरी किनारा लिया और यहाँ पर अपील हुई और एक विकेट यहाँ पर खोया है महत्वपूर्ण विकेट हर्शल पाटनी जी का जो साजीदारी यहाँ पर हो रही थी उस साजीदारी को तोड़ने में कामिया भी मिली है मली को और एक महत्वपूर्ण विकेट उन्होंने यहाँ पर लिया है झाल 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 हवा में है गेंद फिल्डर है वहाँ पर लॉंग उन्ग शेत्र में और केदार पांडे आये थे नए बल्ले बाज और पहली ही गेंद के उपर लॉंग उन्ग शेत्र में कैच किये गए इस तरह से यह और एक महत्वपूर्ण विकेट खोया है कैपिटल्स ने लगातार दो गेंदो के उपर दो विकेट हासिल किये हैं मली ने पहले हर्शल पाटनी जो की अच्छी बल्ले बाजी कर रहे थे अपने टीम के लिए उनका विकेट कीपर कडू द्वारा कैच किया गया और अभी अभी एक शौट खिलनी की कोशिश में केदार पांडे जी का कैच किया गया लॉंग उन्ग शेत्र में तो इस तरह से दो गिंदो के उपर दो महत पुन विकेट यहां पर लिये हैं मली काफी अच्छे खिलाडी है और काफी कोशिशे और वेरियेशन्स उनके गेन बाजी में रहती हैं तो देखना है कि क्या इस प्रतिव गिता की पहली हैट्रिक लेने वाले खिलाडी अच्छी के इंदि यहां पर सुरक्षात्मक तरीके से खेला श्रेयस नए बल्लेबाज केदार के आउटने के बाद आये हैं और इस तरह से एक सफल ओर जिसके अंदर दो महत पुन विकेट लिये मली ने वो यहां पर समाप्त होता हुआ तो कुछ इशारा अंपायर के पांच फिकेट के नुकसान पर बैटिंग पाउर प्ले का इशारा यहां पर आ चुका है झाल झाल और गेंद हवा में एक स्ट्रक वर्क शेत्र में लिकिर कैच नहीं कर पाए एक जीवन दान यहां पर मिलता हुआ अमर टवानी जी को 48 फॉर फाइ 48 रन पांच विकेट के नुकसान पर श्रियस सामना करने के लिए निनाद श्रीकांत आये हैं गेंबाजी करने के लिए अच्छे गेंद इस बार निनाद की और स्टम के उपर टपा खाती भी थोड़ी उची उठती भी ये गेंद बड़ी आगेंबाजी आज की हैं चार्जर्स ने बिलकुल बांद कर रखा हैं बल्ले बाजों को कुछ छक्के जरूर आए हैं हर्शल पट्मी के बल्ले से लेकिन बाकी खिलाडियों ने आज नीरा शाही की हैं कैपिटल्स के और जिस तरह की बल्ले बाजी होनी चाहिए उस तरह की बल्ले बाजी नहीं हुई है इस बीच एक गेंद आफस्टम के काफी ज़्यादा बाहर जाने के कारण इसे वाइड गोशित की आएंपायर मोसिन हाश्मी जी ने तो एक रन और जुड़ता हुआ कैपिटल्स के खाते में रन संक्या आगे बढ़ते हुई उन पचास रन पांच बिकेट की नुक्साल पर फोर्टी नाइन फॉफाइड अच्छा शौड फिल्डर हैं बिल्कुल सीमा रिखा की नजदीक और दूसरा रन काफी तेजी से पूरा कर लिया हैं जब तक के फिल्डर के इनको फीड करके वापस करते हैं तो दो रनी हाँ पर जुड चुके हैं और इसी के साथ पचास रन पूरे हो चुके हैं कैपिटल्स के 51 रन पांच बिकेट की नुक्साल पर नवे और की गेंद बाजी चड़ रही हैं फिर एक बार अपने जगह सही खेलने की कोशीश गेंद आफस्टम के बाहर निकलती हुई गेंद के लाइन में नहीं आयते बल्ले बाज बल्ला जरूर गुमाया लेकिन गेंद और बल्ले की बीच कोई मुलाकात नहीं तो कोई रन यहां पर नहीं मिलेगा एक गेंद मातर डॉट यहां पर होती हुई अच्छी गेंद बजी निनात की अगली गेंद श्रेयस के लिए हवामे है नो मैंस लैंड गेंद सीमा रिखा को पार करते विचारन पर एक बार उसी दिशा में और एक रन काफी तेजी से यहां पर पूरा किया है मिडॉप शेतर में खेलते हुई और इसे के साथ यह ओवर यहां पर समाप तो होता हुआ नो ओर का खेल जब समाप तो चुका है तो कैपिटल्स ने बना है चपन रन पांच विकेट की रुकसान पर फिप्टी सिक्स फ़फाइ अफटर नाइन ओवर्स अमर टवानी खेल रहे हैं छेर रन बनाकर श्रेयस दमानी खेल रहे हैं सात रन बनाकर और निनाद श्री कांत ने दो ओर की गिनबाजी की कोई मेडन नहीं 13 रन दिये कोई सफलता उने नहीं मिली है जबके मयोर मालपानी ने दो ओर में 11 रन देते में दो विकेट लिये हैं तो देखना है कि अन्तीम ओर की गिनबाजी करने के लिए को नाता है श्री राज वकील अन्तीम ओर को लिकर 56 नन मना है कैपिटल्स ने कोई ज़्यादा बड़ा स्कोर नहीं है नहीं बना पाए शुरुवा थे तीन विकेट काफी जल्दी खोये थे यहां पर कैपिटल्स ने और उसे के करने एक दबाव सा निर्मन हुआ था एक साजिदारी ज अच्छी बल्ले बाजी जरूर की हर्चल पाटनी ने 22 रनों का योगदान दिया लेकिन उसके बावजूद यहां पर विकेट खोये हैं कैपिटल्स ने और सही लाइन लेन के साथ गेनबाजी यहां पर हुई हैं आज दो चोके यहां पर जरूर आया हैं श्रेयस के तरफ से एक चोका आया है एक ही चोका आया है श्रेयस के तरफ से एक बार आफस्टम के काफी ज़्यादा बाहर और अब इसे वाइड गोशित किया हैं अमपैर में कड़ा प्रहार करने की कोशिश गेंद और बल्ले की पीछ कोई ताल मिल नहीं कोई रन ही को नुकसान नहीं और एक गेंद मातर डॉट यहां पर होते हैं अंतिम और की गेंद बाजी चड़ नहीं है फिर एक बार गेंद गलिक शेतर से फिल्डर गेंद के पीछे दूसरा रन लेनी के लिए निकल पड़े हैं बल्ले बाज थोड़ा सा यहां पर मिस्फिल्ड होता हुआ और उसका पूरा फाइदा उठाते हुए दूसरा रन पूरा कर लिया है तो इन दो रोनों के साथ रन संक्या आगे बढ़ती भी उन साथ रोनों के उपर फिफ्टी नाइन फफाइद शिर राज की अगलिकेंद शिर राज के लिए इस बार पीछे आते हुए खेलने की कोशिश गेंद आफस्टम के बाहर निकलती भी अर बार बार खोशी जरूर हो रही है बल्ले बास से शौट केलने की लिकिन गेंद और बल्ले की बीच यहां पर मुलाकत नहीं होती भी जिस तरह के run आने चाहिए अंतिम ओर में उस तरह के run नहीं आ रहे हैं फिर एक बार कोशिश लेकिन gain तक नहीं पहुंच पाएं ते बल्ले बास बिल्कुल अपने जगह से खेलने की कोशिश किये और इसी के कारण गेंद को ठीक से बल्ले पर नहीं लेपाए और कोई रन यहां पर नहीं आ रहा है अंतिम गेंद होनी चाहिए इस इनिंग की श्रेयस के लिए आज का यह छटा मैच है इसके बाद तीन मैचेस अभी और आने हैं तो यह मैच भी लो स्कोर का रहेगा तो देखना है किस तरह से और इस तरह से यह दसवे और समापत हो चुका है तो दसवे और के समापती पर रन संका है उनसाट रन पांच पिकेट के नुकसान पर कैपिटल्स को आमंद्रित किया था वले बाजी करने के लिए चार्जर्स ने टॉस जीतने के बाद और साट रनों का जो लक्ष रखा गाया है जैसे ही बल्यवास मैदान में आएंगे मैच दुबारा शुरू होगा मैं एडोकेट शाम देश्मुक मेरे साथ है दननजे कुलकरनी जी आपके साथ फिर एक बार जुड़ेंगे तब तक के लिए अग्या चाहते हैं धन्यवाद धन्यवाद प्रुन्यों शूजेफब सबस्क्राइब झाल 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 पहला चेंडू फुल्टाउस पतुचा चेंडू पॉयंट कड़ा खेडून काड़ा चेंडू जातो ये सीमा रेशेचा बाहेर आनि आहां पहला चावकार सूरिया ता मावल्ती कड़े दातो है क्रिकेट लाइक आदर्शे वातावरन सद्या या अर्धाता समद्या है साट धावा जिंकला कराई चाय ता तल्या पाच धावा बने उलेला सारंग सराफ यंचा चेंडू चेंडू अर्धा बजल करने ते स्कोर लेक पंचांचा समोरेक खेड़ू उभा करने अतला है उज वाताच अमारा मिद्र स्टम कड़ूना उफ्टम कड़े दानारा चेंडू एक धाव दर्मेन मिलते है चेंडूला दिशा दिली शेवट चक्षणी जी अपली फडी है जी बैट है तेचा जो फेस है तो ओपन केला तन्नी आणी चेंडूला जाओ दिले एक धावे साथी एक धावे नी धावसंक्या मैयूरी अंची एक CMA यूर मैल पाणी देनना मल्ली असमांटले जाता ते नॉन स्राइक रेंडला आणी आता सारंग सराफता आर होता है चेंडू टाकने साथी ओ चांगला फट काया पन सरलक्षेत्रक्षा कगड़ा तन्चा ही चांगला क्षेत्रक्षा चेंडू यॉर्क पददीजा तन्चा बरोबर बैट वर्ती अला चेंडू सरल सीमा रेशे चा जाईचा आता तर्ट कानिक्षेत्रक्षा कगड़ा तन्चेंडू अडवला केवल एक धाओ साहाधावा प्रतिशेत्रक्षा चोटा साहवाने या संगला अजया प्रतिशेत्रक्षा चेंडू प्रतिशेत्रक्षा चेंडू या संगला उजया तकारा चेंडू ओस्टम चाहर खेंडू प्रतिशेत्रक्षा कीक्षा चेंडू केवल से फाल संगला मैं उर्माल पाणी सीए अन्ना मिलाली ते पोसलेत दोन धावान वर अणी संगाची धावसंक्या पोसलेती आट वर यानंतर तीन सामने होना रेत सामने आती शेत संत गतीने जालो येत त्यामधे तॉसले पद्धती सा चेंडू है चेंडूला फ्लाइट के लिए होती फलंदा जाला अमन्तरित के लिए होता तैननी की पुढ़ा यावा आणी तैननी आपल्या जाल्यामधे आड़का वा पंत सा कई नहीं है चेंडू सरल खेडून काडला है तो आण साइड ला एक दावा घेना जाल्यामधे प्रहतना होता फुढ़ तो कई सफल नहीं है अशरी जीन पहले शटक संपला है पहले शटक आड़ दावा जाले ले आहे दुसरे शटक घ्यून कोने दे बगाएचा है C.S.S. चिन कडू खेड़ता है चार चंडू मदे सहा धावा आणी C.S. महीर मालपाणी खेड़ता है दोन चंडू दोन धावा करंड रन रेट जर बगितला पन तर तो आड़ धावा प्रतिशटक तना काड़ाईचा है त्या पाउने सहा धावा प्रतिशटक महीर मालपाणी आना जोर कच फटका माराईचा है पंचेंडू चार रेशेत ते नही है चेंडू एक्ष्टी रख्षा का कड़े जातो है धाव नही है मला उटत केदार गुलंदाजी करता सावेट केदार पांडे आतीशे उत्सा ही वेक्ति मत्व क्रिकेट चा या सीएचा साम्यान मदला मला जे उडाठो तत्यावर ना यावडेला लेक्ष्टम चा बाहेर जानारा चेंडू है आणि चेंडू देंचे बैटची कड़ गेत जसी गेला एश्टी रख्षा काचा हातात आतस तिरावना चा आतसी है मयूर माल पाणी है अपले आतम्मू मदे परततायत हर्षल माल पाणी यानि आतीश हर्षल पाटनी यानि आतीश है चांगला जहेल गेतला मयूर माल पाणी यान्चा आणि केदार पाणी आना येश्ट एक मिलाले आणि जरी छोटस लक्षा असल तरीते मातराता तोड़ा जिकरी चठरतकी काई ते बागाईचे जशी चेंडूनी बैट्ची करड़ गेतली तरशे ते पैवेलेन कड़े चालते थाले नविन बैट्समन नए बैट्समन के रूप में नामने मालू अतुलू काई दोन शक्षेत रक्षा काचन मदन चेंडू गेलाए कवर्स कडे चेंडू अडवत एक दाउदर में मिलाले दूनी फलंदा जाला अनुप जोशी आता मैदाना मद्यायत सिये सचिन कडू सहधावान वर खेलतायत केदार पंडे अपली गोलन जी करतायत दुसरा शटक सुरू दुसरा शटकतला चाउथा चेंडू बिल्कुल टप्पय वरती नियंद्रित्यांचा मारा चेंडू तीन यस्टेंचा आतमधे स्टम कडे दानारा रक्षातमग पद्दजीन सिये सचिन कडू यानी खेलून कहड़ला बैक्टो दी बोलर या पद्दजीन कीदार पंडे अपली आ बोलिंग चारन पोर पोहुच लेत या बेलेला चांगला फटका एक दाउ मात्र मिलनारे कन्दा ठीकानी गोलन्दा जेजा पाठी मांग एक खेलू आ है त्यानी चेंडू या अड़ा उत्ता है मिड़ाफ ओर न एक मिड़विकेट है एक मिड़ाफ है एक मिड़ाफ है एक मिड़ाउन है एक स्क्वेर लेक पंदांचा पुड़े खेडू है एक लॉंग लेग है तटावला चेंडू पोईंट वरा है तेथ चेंडू ला अड़वे परियंथ दोनी फल अन्दादनी एक एक धाव धाउन काहड़ली एक एक करुण धावा निकता है तंचा अवर कुटला दबाउन नहीं है चेंडू गणीग धावा काड़ाई चायात अठ्टे चली चेंडू बाकियात एक उन 15 धावा काड़ाई चा अधा बगायचे गोलंदाजी ला कोनेते मलावट दपरत सारंग साराफस गोलंदाजी ला इतायत क्षे त्रक्षान रचने में थे बदल करना थे तो है केवड तीन खेड़ू है आउन साइड लाइट अणि तीन तीन सहा खेड़ू है आउन साइड लाइट सहा तीन चीविव रचने से गोलंदाजी करता है सारंग सरा फिरकी गोलंदाज से त्रक्षणा मधे परत अजुन आउफ साइड लादे बदल करूई छी तायर गली, पॉइंट, कवर, मिड ओफ और एक थर्ड मैन लाइट तटावनेजा प्रेतन एक दाव काड़ाईचिये परंतु दाव काई नहीं है सारंग सराफ स्वताह धावत गेले चेंडूला अडवे परियंत दोणी फलंदाजाला धाव केनेजी कुटली संदी नहीं है सीए चार्जर स्वर्ती डवाउ टाकनेचा प्रेतनाथ सारंग सराफ यांचा चेंडू, चेंडू हवे जरूर केला इस्ट्रक्षका का चामागी की चेंडू केला पर एक धावदर मैं मिलाली 이कधा बेनी धावनें धावसंकेब जाते दी बारा वरते बारा हुर्ती बारा धाववा ए गड़ी बाद जिंकडाने सीर्टी जा धावा कराई चाते असा दवाव तरेंज हवर कई नहीं है परन्तु असा दबाव नाईये नाईये मुण। क्यम्भा दबाव ये तो ही सुद्धा कड़त नहीं। अशा छोटया लक्षाचा पाटलाग करता ना। तैननी जा पद्धतिन चेंडू फटकारला होता, खूप गतिमान फटका होता, तो सरोल पॉइंट कर गिला, सरोल फेकली आणि एक दबावा साथी एक विकेड़ जी तैन्ना हवी होती, ती तैन्ना मिला लिया। नाहीं, कुटले लक्षे हे मोठ नाहीं, हे जो परियंत आपन समझत नाहीं, तो परियंत क्रिकेट क्रिकेट से काम करूँ जाते। दबाव अन्ने साथी जाजा टेक्टिक्स कराई चायत, टेक्टिक्स सगले के लिया दतायत, मैदना तीना निसाहाची, जी कई रचना है, ती रचना करने अतली। सारंग सराप दबाव टकने चातायरित, नविन फलंदाज फलंदाज साथी आलेत, यावडलेला मातरलेक्स्टम चब बाहेर थोड़ासा निखाला चेंडू, खेडाईचा आउता त्यानना अपन चेंडू उच्ची गती, थोड़ी शी मंदा उलेली असले मुलाते टाइमि याव इश्टिरक्षा का कड़ गिला है धाव नहीं है आणि दबाव मतर अजुनी कायम है तिसरे शटक सारंग सराप बरपूर वेल घेता तपले शटक टकने साथी फटका मारला दसा धाव घेताना एक धावा, एक धावे नी धाव संक्या ही फोचले लिया है तेरा धावा दोनगडी बाद, दोनी संगान वरती दबाव है कमी धावे चा दबाव गोलंदाजी करनारे संगाव अरे, तीन गडी बाद जाले चा दबाव हाफलंदाजी करनारे संगाव अरे, आणि तो दबाव मैदाना मधुन दिशाईला लागला है दिशाईला लागला त्याजबर वर आईकु सुद्धाई आईला लागला है शेवट्चा शेणी चेंडूला दिशा दाखोली एक खेडू धावबाद जालेला हे लक्षा ते तैंचा त्या मुण तेके धावले नै आणि हे शटक संपलेला सारंग सारा फेंचो अतिशे चांगल शटक संपले तैनी केवल या शटका मदे धावा दिल्या त्या दोन आणि गडी बात करने मदे धावबाद जाला तेंचा शटकात गडी पन चांगल कसलेला शटक तेनी टाकले अता गोलंदाजी मदे कोण गोलंदाजी लाईते पगाईचे मला उटत सीए गोलंदाजी सटी एतायत तीन शटक संपली तेरा धावा जालेत जिंकने सटी धावा कराईचायत सत्ते जडी बेचडी चिंडु शिल्लक है 42 डिवरीज फोर 47 रांस टार्गेट इस 60 रांस 13 फोर 2 सीए अमर अलेले आई ता गोलंदाजी ला सीए अमर तवानी अपले पहले शटक संगाचा उते शटक घुन ताया रेत उज्वे हताचा मारा देंचा उस्टमपवर्चा चेंडु सरल गेला तो शेत्रक्षका कड़े धाव मात्रो नाई ये आणि पुडचा सामनाची नाने फेक लवकर या ठीकाणी होते यानन दर्चा जो सामनाए ताची नाने फेक समोर होते पुडचा चेंडु अमर यांचा अउस्टमचा बाहेर अतिशे चांग लक्षे त्रक्षका होते ते ओफ साइड ला या विलेला मात्र एक धाव मिलते हैं एक धावे नी धाव संक्या पुछिली ती चवदावा चवदा धावा दोन गड़ी बाद चवदाशटक सूरुए है चार पुरणंक दोन धावा प्रतिशटक धावगती है धावगती पोछिली साथ धावा प्रतिशटका नवरते एक एक करत धावा रोक लेयाद मोटा फटका यू दैजा नई एश्टी रक्षक परत जे पॉइंट चिखे एडवे त्यानना अजुन थोड़सो पॉइंट कड़े दावला संक्ताई ओ चांगला चेंडू अत्तिशे चांगला चेंडू थोड़सा खोलू और टप्पाजा चेंडू फलंदाजला पुढई आवला लागला परंदू देची चेंडू चा टप्पाज परिंद काई पोच्चू शेकले नई पर यानी चेंडू केला तो एश्ट्रक्षक कड़े धाव नाई ये परंदू एक दबाव मदर फलंदाजा वर जरूर है तो दबावाला हाटू देचे नई ख्षेत रक्षणा में दे बदल केले जाता है तो वारम वार और एक एक धाव आचा उली जाते यावलल मा तो चेंडू चांगला फटका चार दबा मिलनार यादकाई शंका नई है सुन्दर फटका मिडल स्टम्प रेनारा चेंडू थोड़े से पूड़े आले अनि चेंडू गुलंदाजा चा पाठी मागे गेलासी मारिशे चा बाहर लोंगाउन अनि मेडाउन ला कुटली ही ताठीकाणी संधी नवती केदार पांडे ताठीकाणी होते तांचा समुरुण चेंडू गेला चार दावान साथी यावलल चेंडू ने बैच्ची कड़ गितली पन एक दाव मातर मिलते हैं खेडाईचा होता ता त्याना तो कवर्स कड़े पन चेंडू गेला पॉइंट कड़े एक दाव मिलाली एक दावेनी अनुपजोशी खेलता है त्याए आठ धावान वर रोहन काला खेलता है दोन धावान वर ती संगाची दावसंक है एकोने से अजुने ही सदूती चेंडू मदे एक दावान ची गरज है हलके स्तटून का हडले एक दावे साथी मतर धावले आठ एक स्ट्राच्चर उपट कुटली धावन नहीं है बैक अप करता है ते पाठी मागोन सी है आठ ती से चान बैक अप एक दावदर मेंड मिला ली वीज धावा दोन गड़ी बाद चारशट का संपली है चार शटका चासमापती नंतर चत्तीस चेंडो मेंड याथा अजून चारीस धावांची गरज है अनुप जोशी आठ धावानवर रोहुन काला तीन धावानवर खेलता है सी एमर तवाणी अंची शटक संपले साथ धावा दीले ते निया शटका मधे एक चावकार हा अनुप जोशी ने आपले बैट मधन तन्ना तन्चे गुलन दाजी वर मारला होता सूरिया ता अस्ता लागेला है तावर ची लाइट थोड़ाच वेडा मधे हाता लाइट अप होतील एकनेट होतील आणी मैदान अवरते डे नाइट चाजो मंद प्रकाश है तो ताला सुरुवात फईल इनारा अर्धातास खेलं काढ़ना तीशे जिकरीच अस्ता या वड़ेला लेक्स्टम चा बाहर चेंडू अहा मात्रच उकार जानार यात कई शंका नहीं है खराब चेंडू लेक्स्टम चा बाहर चेंडू गेला ये तो लॉंग लेक्स्टम चा दिशे ने अणी या चार धावा अशा दभावा चा वेडेला अशा चार धावा जाना ये संगा साथी गोलंदई चा सांगल नाई पन फलंदई साथी मात्रती सांगल है एक लेक्स्टम चा बाहर जाना रा चेंडू है पंचान कड़े तैंचा इशारा है की काई हाँ वाइड है काई पंचान ने इतना समझावल चेंडू कहलाँचा ओंसाइडला चेंडू कहला ओफसाइडला शरकषिटि रक्षक पाटि मागौन dönवा देतायत चेंडू अडवतायत दाव कई नाई लेगे आती शे संध क्रिकेट हुते 1 तवाणी सीए थी ते आहे ते चेंडू अडवथा朝 शौट थर्ड मैंनानी गलीचा बरुपर मद्ध्या वरते वेद पॉइंट वर तंचा उजेवा बजूले खेड़ुए कवर्स वरते सिमारेशे वरे खेड़ुए दोनी काप्चम मद्धे शौट मिटाउफ लाइख खेड़ुए कवर्स वरे खेड़ुबाए अनसाइड ला तीन खेड़ुबेद हवेद चेंड़ुए या भेलेला मतर जोरकस धाउदाउन काड़ ले एक एक करत धावा निकता है फलन दाजावर धावा जोरकस काड़ने चा दबाव जरी नहीं है तरी आता सहा धावा प्रतीशटक तना काड़ाई चायत दाव संक्या आताजी आहेती 27 धावा पाचव शटक सुरू है पुडचा मैच्चे नाने फेक करून ग्यावी करपया विणंती करने देते या वलेला अमर तवानी आनना चेंड़ुचा जो टपाया थानी बीट केल आनी चेंड़ुगेला शरोल सी मारेशेचा बाहे एक लग्की जोकार तना मिलाला अमर तवानी ताटिकनी उज्वी कड़ जाई चाथ चेंड़ुचेंचा डावी कड़न निगुण गेला सी मारेशेचा बाहे अशरीतिने हाँ जोकार मिलाला संगाला हाँ चवकार CA Chargers चा थोड़ा सा दबाव कमी करना रहा चवकार है आता पाथ चटका मदे 30 दावाद आला आणि उरलेले पाथ चटका मदे अजुन 30 दावाद आना काडाई चायत ड्रिंक्स मैदाना मदे आता प्रवेश करते सूर्य मावलतीला गेला अस्ताला गेला आणि आता जा अर्टिफिशेल अपले लाइट आत ते लाइट आप होने चाता यारी मदे मन्द प्रकाश मैदाना वरते समोर जा दोंगर दिस्तायत के डोंगर यहां मैदा अधिशे मोक्ल असो मैदान, हिर्वगार मैदान, M.I.T. चा मैदाना वर C.A.P.L. चे हेजे सामने आद, अधिशे रंगत्दार पुद्धती मदे काल पासुन, सुर्वाज जालेले, लीग चे काल नौ सामने खेड़ले गेले, आचा हा साहुआ सामना सात्वा सामना सुरुए यानंतर अजुन, मलावट्ट, यानंतर अजुन तीन सामने भाईचेर, हा साहुआ सामना सुरुए है, मंजे एकोन पन्रवा सामना हा या मैदाना वरति, चालो एकाल पसुन लीग चे मैचेस, उध्या ही लीग चे मैचेस खेड़ले जातील, आणि मग परवा पसुन, कौट कौटर फाइनल चे मैचेस, सेमी फाइनल चे मैचेस, शो मैचेस, आणि मग दोन सेमी फाइनल चा सामने सह शेवट चा फाइनल सा सामना रवरी रात्री नव अस्ता खेड़ला जानार, आणि त्या तुन C.A.P.L. 2022, चवदाव सीजन हे, संपूर्ण आकारा लाए नारे, त जबर मध्यवर्तिहा संगाला, तीज धावा, जिंकना साथी, तीज धावा संगाचा धालिला, आणि उरलेला, तीज धावा कसा काहड़तात, याचा वर्णन करना साथी, हिंदी तून, शाम, देश्मौ। सुरज बिलकुल पच्छिम की तरफ डूपता हुआ, और धिरी धिरे अब कुछी देर के बाद लाइट्स ओन किये जाएंगे, और रोशनी के बीच ये प्रत्युगीता और ये मैच खिल जाएगे, इस बीच पॉइंट की तरफ कहलते हुए, काफी तेजी से इस रन को चु किता था, और पहले बल्ले बाजी करने का निर्णाय लेते वें, आमन्तरित किया था, कैपिटल्स को, पहले गेन बाजी करने का निर्णाय लेते वें, आमन्तरित किया था, कैपिटल्स को बल्ले बाजी करने के लिए, और अच्छी गेन बाजी करते वें, उन साथ रोनों के पीछा करते वे अब तक 31 रन बना लिये हैं दो विकेट के नुफसान पर फिल्डिंग की सजावट यहां पर हो रही है हर्शल पाटनीजी के तरफ से आज हर्शल पाटनीजी ने अच्छी बले बाजी की अपने टीम के लिए फिलहाल गेंद बाजी करने के लिए आये हैं अप वल एक रन यहां पर मिलेगा रंसंग के आगे बढ़ती भी 32 रन दो विकेट के नुफसान पर 32 फो टू अनुप जोशी खिर रहे हैं दस रन बनाकर रोहन काला खिर रहे हैं तेरा रन बनाकर और तीसरे विकेट के साजेदारी में 20 रन जोड लिये हैं अच्छा शौट यहां पर मिलेंगे अच्छी बल्लेबाज यहां पर दोनों ही बल्लेबाज बिल्कुल जम चुके हैं मैदान में फिर एक बार आगे निकलते वे खेला है मिड़ौंग शेत्र में केदार है लौंग उन पर गेंद को फीड करके वापस करते एक रन ही हम पर और जोड लिया है अपने खाते में तो चार्जर साब पहुंच चुकी हैं सदोतीस रनों के उपर तेवीस रन अभी और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए तेरा रन बनाकर रोहन और पंधरा रन बनाकर अनुप बल्लेबाजी कर रहे हैं इस बार और अफस्टम को कवर करते हैं खेला वाई ये शोड चार रन और धीरे धीरे रनों की रफ़तार को थोड़ा सा तेज किया है अब दोनों ही बल्लेबाजों ने जबके जम चुके हैं मैदान में तो रनों की रफ़तार को यहां पर तेज किया है एक तालीस रन दो विकेट के नुफसान पर एक बार अफस्टम को कवर करते हैं खेलने की कोशिश लेकिन इस बार ठीक से गेंद को बल्ले पर नहीं ले पाएं थे बल्लेबाज और कोई रन यहां पर नहीं मिलेगा छे टावर्स लगाए गये हैं डे नाइट के मैचेस यहां पर हो रहे हैं सी एपिल सीजन चवदा के लिए और रोश्णी के बीच अब ये मैच खेला जा रहा है तो इस तरह से जब छे ओर का खेल समाप्त हो चुका है तो रन संक्या है एक तालीस रन उननीस रन भी और बनाने इस मैच को जीतने के लिए आने वाले चार ओर्स के अंदर चोबीस गिंदे उननीस रन यह है इक्वेशन यहां पर इन रनो और गिंदो के बीच का जो फासला है वो है पांच गिंदे जादा है रहुन काला सतरा रन बनाकर रनूब जोशी पंदरा रन बनाकर बल्ले बाजी कर रहे हैं 29 रनों की साज़ेदारी हो चुकी है दोनों ही बल्ले बाजों की बीच और पिछले और में अच्छे रन बनाये थे हर्शल पाटनी के 11 रन आये थे हलके से टैप किया एक रन और 42 रन दो विकेट की नुक्सान बाद अच्छी गेंद अफस्टम के ऊपर से निकलती भी ये गेंद रोहनकाला 17 रन बनाकर बले बाजी कर रहे हैं तीन चोकों की साहता से अच्छा शोट इस बार फिल्डर है और एक खुबसूरत सा कैच लंग ओफ शेत्र में और जो जोड़ी जम चुकी थी यहां पर 30 रनों की साज़ेदारी की थी वो जोड़ी यहां पर तोड़ने में कामियावी मिली है वेंकटेश रामपूर कर को एक बढ़िया कैच किया गया लंग ओफ शेत्र में और इस तरह से तीसरा विकेट खुआया है सीए चार्जर्स ने श्री राज आये हैं बल्ले बाजी करने के लिए एक रन के साथ अपना खाता यहां पर खोला है श्री राज ने रन संक्या आगे बढ़ती भी 43 रन तीन विकेट के नुपसान था 17 रन भी और चाहिए इस मैच को जीतने के लिए 17 रन्स रिक्वार्ट विन दा मैच वेंकटेश रामपूर कर दूसरा और लेकर आए हैं एक विकेट भी उन्होंने हासिल किया है किसी हवा चल रही है मैदान में खेला गलिक शेत्र में और काफी तेजी से फिल्डर गेंद के उपर आया लेकिन उतनी तेजी से इस रन को पूरा कर लिया है श्री राज वकिल और अनूप जोशी इसके बाद का जो मैच खेला जाना है नाइट राइडर्स और डेयर डेविल्स के बीच सीए नाइट राइडर्स और सीए डेयर डेविल्स दोनों ही टीम के कप्तान को रुप्या टॉस के लिया है इसके खेला है पॉइंट के तरफ एक रन और धीरे धीरे अपने लक्ष के तरफ बढ़ते वी चार्जर्स की टीम अनूप जोशी और शिराज वकिल साथ और का खेल समाप्त हो चुका है 45 रन तीन विकेट के नुकसान पर यह स्कोर 18 गिंदों में 15 रन चाहिए इस मैच को जीतने के लिए गिंदे बचिवी हैं 18 रन चाहिए 15 दोनों ही टीमों के लिए यह काफी महत पूर्ण मैच है इस प्रतियोगिता में बने रहने के लिए यह मैच जीतना काफी जरूरी है तो देखना है क्या कुछ होता है फिलाल दोनों ही टीमें बिल्कुल बैलेंच चड़ रही है और थोड़ी सी पकड जरूर इस मैच के उपर बना ली है चार्जर्स ने क्योंकि अब केवल 15 रन चाहिए इस मैच को जीतने के लिए और काफी विकेट उनके पास में अभी है और अनूप अच्छी बल्ले बाजी करें अपने टीम के लिए केदार पांडे फिर एक बार इस बिच एक रनी हैं पर और जुड़ता हुआ चार्जर्स के खाते में और इसके बाद का जो मैच यहां पर होना है सीए नाइट राइडर्स और सीए डेयर डेविल्स के बीच तो नाइट राइडर्स ने टॉस जीता हैं और पहले गिन बाजी करने का निरने लिया है और डेर डेविल्स को आमंत्रित किया हैं बेले बाजी करने के लिए फिलहाल जो मैच यहां पर चल रहा है वो है चार्जर्स और कापिटल के बीच का और चार्जर्स पीछा कर रही हैं 60 रनों के लक्ष का और अब तक 46 रन बना लिए हैं तीन विकेट के नुक्सान पर और एक विकेट यहां पर गेंद ने बल्ले का बहारी किनारा लिया ओफ्स्टम के उपर से निकलते वी यह गेंद और एक खुबसुरा सा कैच यहां पर किया गया और अनूप जोशी जो के काफी अच्छी बल्ले बाजी कर रहे थे अपने टीम के लिए आखिरकार उनका विकेट लेते हैं यहां पर चार्जर्स के उपर दबाओ बनाने की कोशिश कैपिटल्स के तरफ से बड़ी अगेंद बाजी केधार पांडे के तरफ से दूसरा विकेट हासिल किया है केधार ने और केवल चार रन दिये हैं अब तक और दो महत पुन विकेट लिए हैं केधार ने बड़ी अगेंद बाजी विने दरग जी आये हैं बल्ले बाजी करने के लिए अनूप जोशी के आउठने के बाद विने दरग जी आये हैं और केधार की ये गेंद सुरक्षात्मक का तरीके से खेला कोई रन नहीं कोई नुकसान नहीं अच्छी गेंद बाजी के दार के तरफ से दबाव बनाने की कोशिश और अनूप जोशी का विकेट लेने के बाद फिर एक बार मैच अब बैलेंस में चलता हुआ चार्जर्स और कैपिटल्स के बीच एक महत पूर्ण मुकाबला चौदा गेंदों में चौदा रन चाहिए इस बार कवरक्षेतर में खेलते हुए बिल्कुल सी मारेखा के नजदीक गेंद को फीड किया गया लेकिन केवल एक ही रन के उपर संतुष्टी हां पर होना पड़ेगा बल्ले बाजो को तो इस एक रन के साथ स्कोर आगे बढ़ता हुआ 47 रनों के उपर 13 गिंदों में 13 रन चाहिए अच्छा शोर्ट और गेंद सी मारेखा को पार करती में निकल लगी चार रन और इसी के साथ 50 रन पूरे हो चुके हैं चार्जर्स के 51 रन चार विकेट के नुकसान पार आठ ओवर का खेल समाप तो चुका है रन संक है 51 रन चार विकेट के नुकसान पर दो और में 9 रन चाहिए शिराज वकील के तरफ से आतावाई खूप सुरा सच्छाव का फुल्टोस बनाते वे इसे खेला है मिडविकेट क्षित्र में और एक रनिया पर और अच्छाई बनाते वे इसे आतावाई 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 अच्छा शोट इस बार केदार पांडे हैं लंगोंग शेत्र में और एक विकेट और बड़ी आप मैच यहां पर होता हुआ श्री राज वकील आउट होकर वापस लोट रहे हैं पैविलियन के तरफ और एक महत्पुर्ण विकेट यहां पर हासिल किया है केदर पांडे जी ने बड़ी हागसा कैच किया लंगोंग शेत्र में निनाद श्रीकांत नए बल्ले बाज केवल आठ रन चाहिए इस मैच को जीतने के लिए लेकिन बिल्कुल रोमांच निर्मान किया है कैपिटल्स के खिलाडियों ने इस मैच के अंदर श्रियश दमानी श्रियश के अगली गेंद अच्छा शौर्ड क्या आपको ढूंते हुए खेलावा कवर और एक्स्ट्रा कवर के बीच मेंसे चारन के लिए और इस तरह से पांच विकेटों से इस मैच को जीत लिया हैं सी ए चार्जर्स ने बढ़िया बल्ले बाजी और मैन अब दी मैच हैं सचीन कडू जबके सचीन कडू मैन अब दी मैच निनाद श्रीकांद स्टोडन अब दी मैच मैन अब दी मैच हैं सचीन कडू और निनाद श्रीकांद हैं अब दी मैच दोनों ही खिलाडियों से निवेदन है कि रोपया कॉमेंटरी बॉक्स के तरह आए मुटाश्य